जय हिंद टू ऑल ऑफ यू बेटा, सभी को जय हिंद। और उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बहुत मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। फिलहाल बेटा आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं most important question for NDA exam. आप देख पा रहे हो ये फर्स्ट 2024 One Shot Series है आपके लिए, एक कंप्लीट सीरीज है बेटा, जहाँ पे हम बात करेंगे वोकैब की बात करेंगे, सिनोनिम एंटोनिम की बात करेंगे, इडियम्स की बात करेंगे और उन वर्ड्स को हम लोग रूट से भी समझेंगे, निमोनिक्स का भी यूज करेंगे, इसके अलावा SPOTTING THE ERROR और FILL IN THE BLANKS। ठीक है भाई, एक बार सारे बच्चे, एक बार सारे बच्चे थम्स अप कर दो और मुझे बता दो कि सब लोग बिल्कुल तैयार है भाई। बेटा आज की क्लास में ये आप देख पा रहे हो बहुत कुछ मिलने वाला है आपको, ठीक है ना। ये एक अच्छी क्लास होगी, बेहतरीन क्लास होगी और उम्मीद करूंगा आप लोग इसका पूरा पूरा फायदा उठाओगे। ये पढ़ो भाई, whenever you do a thing act as if the world were watching। इसका मतलब क्या हुआ? Whenever you do a thing act as if the world were watching। जब भी बेटा कोई आप कार्य करते हो, जो भी कोई भी कार्य करो, आप पढ़ाई का कार्य करो, मैं आपको पढ़ाने का कार्य करता हूँ, कोई भी इंसान, दुनिया का कोई भी इंसान हो, कोई भी वर्क करे तो ये मान के चलना चाहिए कि या उस वर्क को मैं बहुत अच्छे से करूँ, और ये मानना भी चाहिए कि पूरा वर्ल्ड उसको देख रहा है, और ये जब कोई भी मानेगा तो उस काम को बहुत अच्छे से करेगा। यस अनु, बताओ बेटा, है ना। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि इससे आपको बहुत एक अच्छा खासा आपको कहीं ना कहीं एक जुनून, एक कह सकते हैं डिटर्मिनेशन आपके अंदर आएगा। ठीक है भाई, गुड मॉर्निंग सभी को बेटा, जय हिंद। चलिए तो ये है क्वेश्चन आपके लिए, ठीक है ना। ये है बेटा आपके लिए क्वेश्चन दीच। पहले हम लोग बात करेंगे सिनोनिम्स की और we have some most important synonyms for exam. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the policies are inimical to the interest of society and you have four options, detrimental, amiable, useful और लाइकली। ठीक है भाई, तो एक बार सारे बच्चे इस आंसर बताएंगे इसका कि which option will be the correct. Royal, Aanchal बताएंगे बेटा इसका आंसर जल्दी से, इसका कौन सा आंसर होगा भाई? What is inimical?
Answer is A बेटा, ए इज आंसर, ठीक है। एक मिनट रुकते हैं पहले, पेन नहीं चल रहा है, समझते हैं बेटा इस वर्ड को, ठीक है ना। देखो बेटा इनिमिकल एक अच्छा वर्ड है, ये जो वर्ड यहाँ पे इनी लिखा हुआ है, ठीक है, आई एन जो वर्ड है ना, आई एन बेटा, हालांकि आप आई एन कहोगे, आई एन जो वर्ड है, आई एन एक रूट वर्ड है और इसका मतलब होता है नॉट। क्या होता है बेटा, तो आप कहोगे नॉट, इसका मतलब क्या होता है बेटा, नॉट। और इसमें जो इमी वर्ड आया हुआ है बेटा, वो इमी कहीं ना कहीं पहले वो एमी वर्ड हुआ करता था। एमी एक रूट वर्ड होता है और एमी का मतलब होता है फ्रेंडली। क्या होता है बेटा, फ्रेंडली। इसका मतलब क्या होता है, तो आप कहोगे सर इसका मतलब होता है फ्रेंडली ना भाई, इसका मतलब फ्रेंडली होता है, ठीक है। तो पहली बात कि बेटा ये नॉट हो गया, इनका मतलब नॉट निगेटिव हो गया, इसका मतलब हो गया फ्रेंड, तो मतलब जो फ्रेंड आपका नहीं है, इसका मतलब जो आपके लिए इनमी है, इनमी से भी बेटा इस वर्ड को करो रिलेट, इनमी से बेटा कर लोगे, इनमी का मतलब जो आपके लिए कहीं ना कहीं एक फ्रेंड नहीं है, तो इसका मतलब वो वस्तु आपके लिए हानिकारक है। कुछ भी ऐसी बात हो रही है तो वो हानिकारक है आपके लिए बेटा, कहीं ना कहीं वो डेट्रीमेंटल है। क्या है, तो आप कहोगे सर डेट्रीमेंटल है, हार्मफुल है। क्या है सर, हार्मफुल है बेटा, हार्मफुल है, इसका मतलब होता है डेट्रीमेंटल। अच्छा देखो इनसे क्या वर्ड बेटा बन जाएगा, इनएक्टिव बन जाएगा, जो एक्टिव ना हो, इनएक्टिव, यस नो है कि नहीं। इंडिपेंडेंट बन जाएगा, जो डिपेंड ना करता हो, नॉट डिपेंडेंट, यस नो। तो यहाँ से बहुत सारे वर्ड आ जाएंगे। एमी से बेटा वर्ड बन जाएगा एमिटी, एमिटी वर्ड बनेगा, नाउन होता है, इसका मतलब होता है फ्रेंडली एंड पीसफुल। जो फ्रेंडली हो उसको भी एमिटी कहते हैं, और फ्रेंडली है तो फिर वो पीसफुल होगा, उसको भी एमिटी कहते हैं, है ना। फ्रेंडली एंड चीयरफुल, लाइक कह सकते हैं पीसफुल। तो ये एमिटी बेटा यही से वर्ड आता है। एमीएबल क्या आता है, तो आप कहोगे सर एमीएबल वर्ड आता है, फ्रेंडली कहते हैं। देखो इसमें बेटा एमी वर्ड आया हुआ है, यहाँ भी एमी वर्ड आया हुआ है। अब बेटा ये जो लिखा हुआ है ना इनिमिकल, इसको बोलते हैं इनेमिकल, यहाँ पे एमी का बेटा साउंड होता है, ठीक है। तो इन यानी नॉट और एमी मतलब होता है फ्रेंड, तो मतलब नॉट फ्रेंड, लाइक एनिमी, क्या कहोगे बेटा, लाइक एनिमी बेटा, लाइक एनिमी कह सकते हैं, है ना। तो answer will be, answer will be detrimental. बहुत ही बढ़िया बेटा। तो ये जो वर्ड है ना एमिएबल, कहीं ना कहीं इसके सिनोनिम है। एमिएबल तो बेटा इसका सिनोनिम हो गया, तो आंसर विल बी ए। यूजफुल आपको पता ही है, लाइकली आपको पता ही है, एमिएबल होगा नहीं क्योंकि वो तो उसका सिनोनिम होता है। ठीक है भाई, मेरी बात समझ में आ रही नहीं आ रही है सबको? तो थोड़ा सा वेट करेंगे सारे बच्चे, एक मिनट। आ जाओ बेटा, देखो ये जो मैंने वर्ड डिस्कस किया आपसे इनिमिकल, इसका मतलब होता है टेंडिंग टू हार्म, मतलब जो टेंडिंग टू हार्म का मतलब जो हार्मफुल हो, जो इंजूरियस हो, जो डेट्रीमेंटल हो, हॉस्टाइल हो, डिस्ट्रक्टिव है। और इसका एंटोनिम की बात करें तो ये निगेटिव वर्ड हुए बेटा, ये निगेटिव है तो ये क्या हो जाएगा, तो आप कहोगे पॉजिटिव हो जाएगा सर, तो इसका मतलब हो जाएगा एमिएबल, फ्रेंडली, एमिकेबल, कॉर्डियल, ये सारे के सारे इसके एंटोनिम हो जाएंगे। और ये वर्ड क्या हो जाएगा बेटा, सिनोनिम हो जाएगा। आसान तरीका बताया था इसको बेटा, आप रिलेट कर लोगे इनमी से, इनमी आपके लिए क्या होता है, हार्मफुल ही होता है, दोस्तों नहीं होता है। तो इनेमिकल बेटा इनमी से कर लो रिलेट, और आई एन इन का मतलब होता है नॉट, इसका मतलब होता है नॉट, और एमी का मतलब होता है फ्रेंड। जो आपका फ्रेंड न हो मतलब इनमी हो, तो आप कह सकते हो कि वो तो हार्मफुल ही होगा ना, वो तो डेट्रीमेंटल ही होगा ना, वो तो हॉस्टाइल ही होगा ना। यस और नो, गॉट द पॉइंट? हाँ बेटा अगले पे आते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, accidents are the inevitable results of carelessness. Answer fast.
आपको बता, बेटा बताना है इनविटेबल का सिनोनिम। क्या बताना है तो आप कहोगे हमें इनविटेबल का सिनोनिम बताना है। ऑप्शंस आपके सामने है, अनसर्टेन, अनअवॉइडेबल, बैड होगा, हॉरिबल होगा। वी हैव फोर ऑप्शंस। इनविटेबल का क्या बताओगे तो आप बताओगे सिनोनिम। बताओ बच्चे। रॉयल, प्रीति, बेटा जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे इसका आंसर। अनसर्टेन, गौतम कह रहे हैं सर अनसर्टेन पर टिक किया जाए, और अंजलि कह रही है डी पे टिक किया जाए, यानी हॉरिबल पे टिक किया जाए। ठीक है बेटा, और बताएंगे बच्चे। देखो बच्चे ये जो वर्ड है ना इनविटेबल, समझते हैं बेटा इस वर्ड को। देखो इनविटेबल, देखो इनका मतलब पता है क्या होता है बेटा, इनका मतलब होता है नॉट, जो अभी हमने आपसे बात करी थी ना, नॉट। इसका मतलब क्या होता है तो आप कहोगे नॉट होता है, यस या नो। इसका मतलब क्या होता है बेटा तो आप कहोगे सर नॉट होता है, यस या नो। तो इसका मतलब तो नॉट हो गया बेटा, इसका मतलब नॉट हो गया। लेकिन ये जो वर्ड यहाँ पे एक वर्ड आया हुआ है इन, नॉट, इन, नॉट, लेकिन ई वी टी बेटा ये वर्ड है ना E V I T, E V I T, A जोड़ दो, इविटा, एविटा, इसका मतलब बेटा होता है अवॉइड करना। इसका मतलब क्या होता है तो आप कहोगे सर इसका मतलब अवॉइड करना होता है। इसका मतलब क्या होता है बेटा, अवॉइड करना होता है। तो इनका मतलब नॉट हुआ और इविटा का मतलब अवॉइड हुआ। अब बताओ जिसको हम अवॉइड नहीं कर पाए वो बेटा हो जाएगा इनविटेबल। इनका मतलब नॉट हुआ सर, इविटा का मतलब अवॉइड हुआ। इविटा बेटा एक रूट वर्ड होता है जिसका मतलब अवॉइड ही होता है, वहां से बन जाएगा जिसको अवॉइड ना कर पाए। तो बेटा इसका मतलब, इनका मतलब नॉट, इविटा का मतलब अवॉइड, तो जिसको नॉट अवॉइड बेटा, जिसको हम अवॉइड ही ना कर पाए, जिसको हम अवॉइड ही ना कर पाए, यस नो। इसका मतलब आंसर तो आपके सामने है बेटा, अनअवॉइडेबल। आंसर क्या हो जाएगा, अनअवॉइडेबल। अच्छा बेटा, अब जो इसको अवॉइड नहीं कर पाओगे वो तो सर्टेन होगा ना, वो तो सर्टेन होगा, यस या नो। बताओ भाई, जिसको तुम अवॉइड नहीं कर पाओगे वो तो सर्टेन होगा और निश्चित तौर पे होगा। आते हैं इस बेटा इस वर्ड को समझते हैं, एक शानदार तरीके से समझते हैं इस वर्ड को। अब देखो बच्चे, इसका आंसर हो जाएगा बी, और फिर आते हैं इसका आंसर पे। आप देखो बेटा इनविटेबल आपके सामने है, सर्टेन टू हैपन, ऐसा कोई भी चीज हो जो निश्चित तौर पे घटित हो, जिसको हम अवॉइड न कर पाए। इनका मतलब मैंने बताया नॉट, और इविटा का मैंने बताया अवॉइड, जिसको अवॉइड नहीं कर पाए, नॉट अवॉइड। नॉट अवॉइड मतलब जिसको अनअवॉइडेबल हो, वी कैन नॉट अवॉइड दैट, उसको हम अवॉइड नहीं कर पाए। सिनोनिम की बात करें बेटा इनएस्केपेबल। अच्छा इसका मतलब पता है, देखो फिर आ गया इन, और ये लिखा ना E S C A P A, बेटा इसका मतलब होता है एस्केप करना, एस्केप करना, ठीक है ना, भाग जाना।
तो जिसको आप स्केप नहीं कर सकते, जिसको आप स्केप नहीं कर सकते, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा इनएस्केपेबल। डेफिनेट, हाँ जी वो डेफिनेट ही तो होगा क्या बेटा, वो डेफिनेट नहीं होगा क्या? वो डेफिनेट ही होगा। अरे वो सर्टेन ही होगा, वो इनइलुडेबल होगा बेटा। तो ये हो जाएंगे इसके सिनोनिम। देखो इसमें तो इन आया हुआ है, कोई दिक्कत ही नहीं है बच्चे। इनका मतलब नॉट है, इसका मतलब जिसको आप स्केप ना कर पाए तो वही बात होगी इनविटेबल, अनअवॉइडेबल। देखो वो चीज़ डेफिनेट भी होगी, वो चीज़ सर्टेन भी होगी, और इनइलुडेबल का मतलब बेटा, इनका मतलब फिर से होता है नॉट, है ना। और फिर इसका मतलब बेटा स्केप करना ही होता है, भागना ही होता है, ठीक है। तो जिसको आप स्केप ना कर पाओ बेटा तो वो हो जाएगा आपके लिए सर्टेन। अच्छा एंटोनिम की बात करो तो अवॉइडेबल हो जाएगा, प्रिवेंटेबल हो जाएगा, जिसको आप अवॉइड कर सको, जिसको आप प्रिवेंट कर सको, ये इसके एंटोनिम हो जाएंगे। बताओ बच्चे, जल्दी बताओ बेटा, अंजलि, प्रीति, रॉयल, सारे बच्चे बताएंगे। ये बेटा अभी जो दो वर्ड डिस्कस किया आपसे मैंने, इनिमिकेबल और एक वर्ड है बेटा इनविटेबल, आप सभी को समझ में आया नहीं आया बताइए, कमेंट फास्ट। एक बार सारे बच्चे कमेंट करेंगे और बताएंगे बेटा इसका हमने देखो क्या हम कर रहे हैं, उस वर्ड का हम ले रहे हैं सिनोनिम, है ना, एंटोनिम, और फिर इसका जो आंसर था ना बेटा, आंसर तो हर बच्चे को बता दो, कहेगा यस सर, बहुत बढ़िया सर, नाइस क्लास सर। ऐसा नहीं होता बेटा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। उस वर्ड का जो आंसर है वो तो ठीक है, लेकिन उस वर्ड के बारे में समझो, उस वर्ड का मतलब क्या है, उस वर्ड के सिनोनिम्स क्या हैं, उस वर्ड के एंटोनिम्स क्या हैं, उसमें कुछ रूट वर्ड आते हैं क्या, रूट वर्ड आते हैं तो बिल्कुल समझना है, ठीक है भाई। आ जाओ बेटा अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Next, answer fast. Cogitant, the word is incogitant, आपको बताना है सिनोनिम। और जैसे मैंने आपसे बताया बच्चे कि आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपसे vocab plus spotting the error plus vocab में तो सिनोनिम भी आएगा, एंटोनिम भी आएगा, इडियम्स भी आएंगे, plus fill in the blanks, ये सब डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अच्छा ठीक है बेटा, ठीक है गौतम, स्पीड बेटा बहुत, मैं स्पीड में रहूंगा ना तो मेरी बातों को बहुत बच्चे समझ नहीं पाएंगे, ठीक है, तो मैं बिल्कुल सही स्पीड रखूंगा, ठीक है भाई। आ जाओ बेटा, इसका आंसर करो गौतम, बताओ बच्चा इसका आंसर। इनकॉजिटेंट इसे कहते हैं भाई, वॉचफुल, अटेंटिव, थॉटलेस, इंफीरियर। चलो गौतम कह रहे हैं थॉटलेस होगा, बहुत ही बढ़िया।
और बच्चे बताएंगे, और बच्चे बताएंगे इसका आंसर, आंसर फास्ट। चलो बढ़िया, जिन बच्चों ने आंसर किया इसका थॉटलेस, वो बिल्कुल सही बेटा आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है। He will be the answer, thoughtless, he will be the answer बेटा, थॉटलेस होगा। अब इस समझते हैं बेटा इस वर्ड को, ठीक है भाई। इसका आंसर बेटा होता है थॉटलेस, बुद्धिहीन, जिसके पास बुद्धि ही ना हो उसको कहते हैं बेटा हम लोग थॉटलेस, ठीक है। अब इस वर्ड को समझते हैं बच्चे। देखो ये वर्ड एक एडजेक्टिव है, इनकॉजिटेंट क्या है, तो पहले बेटा आपको जानना है कि एडजेक्टिव है सर, क्या है बेटा, तो आप कहोगे सर ये वर्ड एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है, किसी नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करता है। आगे बढ़ते हैं, हैविंग और शोइंग लैक ऑफ थॉट, जिसके पास बेटा ये थॉट की कमी हो, इसके पास क्या है, थॉट की कमी हो, इसके पास बिल्कुल सोच ही ना हो, बुद्धि ही ना हो, उसको हम कहते हैं इनकॉजिटेंट। सिनोनिम क्या हो जाएगा, तो आप कहोगे थॉटलेस। इनकंसिडरेट, ये भी बहुत बढ़िया वर्ड है बेटा, केयरलेस, अनवॉचफुल, तो इसके ये सिनोनिम हो जाएंगे बेटा। इसके क्या होंगे, तो आप कहोगे सर इसके ये सिनोनिम हो जाएंगे। आप एंटोनिम की बात करो तो एंटोनिम क्या हो जाएगा, वॉचफुल, जो केयरफुल हो, अटेंटिव हो, इसके पास मतलब बुद्धि हो, बाकी ना, उसको हम कहते हैं वॉचफुल या फिर केयरफुल या फिर अटेंटिव। तो ये इसके एंटोनिम होंगे, यस और नो। क्या होंगे बेटा, तो आप कहोगे सर ये इसके एंटोनिम होंगे। आते हैं बेटा अगले क्वेश्चन पे आते हैं। बताओ, digressed, he digressed from her subject in order to criticize the accuracy of a newspaper. तो ये वर्ड है आपके सामने, बहुत ही प्यारा सा वर्ड है, एक शानदार वर्ड है, डिग्रेस। आंसर फास्ट। डिग्रेस का मतलब बताएंगे बच्चे, डेविएट होता है, स्टे होता है, डिस्कस्ट होता है, सेंश्योर। चलो अभी कोई आंसर नहीं आया है, तब तक मैं कुछ और वर्ड लिखता हूं बेटा। एक वर्ड है Ingress, the word is ingress, egress, एक वर्ड बेटा होता है इग्रेस, है ना। एक बेटा वर्ड है कांग्रेस, क्या हो कांग्रेस बेटा, कांग्रेस। एक वर्ड होता है ट्रांसग्रेस, क्या होता है बेटा ट्रांसग्रेस। ये सारे वर्ड आपके सामने हैं, ठीक है। तो बताएंगे भाई बेटा इनग्रेस, देखो ये जो इन है ना, जो बेटा ग्रेस वर्ड है ना, ग्रेस, अरे बच्चे ध्यान देंगे बेटा, जो ग्रेस होता है बच्चे, ग्रेस का मतलब स्टेप होता है। क्या होता है तो आप कहोगे सर स्टेप होता है, कदम। ग्रेस का मतलब बेटा स्टेप होता है। क्या होता है तो आप कहोगे सर ग्रेस का मतलब तो स्टेप होता है। अब बेटा पता है ये इन इसमें आ गया हुआ, इन मतलब होता है ना अंदर, इनका मतलब क्या होता है अंदर। ग्रेस का मतलब बेटा आपको पता है स्टेप। इनग्रेस का मतलब बेटा होता है ना एक्ट ऑफ एंटरिंग, प्रवेश, एक्ट ऑफ एंटरिंग क्या होता है बच्चे तो आप कहोगे एक्ट ऑफ एंटरिंग, प्रवेश करने का जहां पे एक्ट होता है उसको इनग्रेस कहते हैं। बेटा ई जो वर्ड है ना, ई, ई का मतलब क्या होता है एग्जिट। क्या होता है बेटा एग्जिट। देखना अभी यहाँ पे आएंगे हम, ठीक है बेटा। ई का मतलब क्या होता है एग्जिट, और ग्रेस का मतलब होता है स्टेप। तो इसका मतलब बेटा होता है act of living out something, या कह सकते हो एग्जिट करना। क्या करना बेटा एग्जिट करना, कोई निकास। कांग्रेस, ये कौन का मतलब बच्चा, कौन का मतलब होता है टुगेदर। अरे क्या होता है बच्चा तो आप कहोगे टुगेदर होता है सर। क्या होता है बेटा टुगेदर। और ग्रेस का मतलब होता है स्टेप। ऐसा बेटा ऐसा कोई चीज जहां पे सारे स्टेप एक साथ आ जाएं उसे कहते हैं कांग्रेस। तो इसका मतलब बेटा होता है a formal meeting, a formal meeting. भाई मीटिंग में वही तो लोग आएंगे जिनके कदम आगे बढ़ेंगे। अ फॉर्मल मीटिंग हो जाए बेटा, जहाँ पे सारे स्टेप एक साथ आ गए उसको हमने कहा कांग्रेस। क्या कहा बेटा कांग्रेस। अ फॉर्मल मीटिंग, क्या कहोगे बच्चे अ फॉर्मल मीटिंग, ठीक है भाई। अगला वर्ड है ट्रांसग्रेस। बेटा ये ट्रांस का मतलब पता है, ट्रांस का मतलब होता है बियॉन्ड। ट्रांस का मतलब क्या होता है तो आप कहोगे बियॉन्ड होता है सर। क्या होता है बच्चा बियॉन्ड। ग्रेस का मतलब क्या होता है स्टेप। ग्रेस का मतलब क्या होता है बच्चे स्टेप। तो ट्रांस का मतलब बियॉन्ड होता है, ग्रेस का मतलब स्टेप होता है। यानी ऐसा कोई इंसान जो, जो स्टेप बनाए गए, जो बाउंड्री बनाई गई उसके बियॉन्ड चला गया, उसको उसने क्या किया, उसका उसने वायलेट किया बेटा। तो ट्रांसग्रेस का मतलब होता है वायलेट करना। अरे क्या होता है बच्चा वायलेट करना, किसी चीज को वायलेट करना। ट्रांसग्रेस मतलब होता है वायलेट करना, तो ब्रेक का लॉ, किसी लॉ को तोड़ देना, ठीक है, है ना।
अच्छा रोयल क्या कह रहे हो सर, आप बहुत, आ जाओ बेटा आ जाओ, आप बहुत फास्ट पढ़ा रहे हैं रोयल, पढ़ लो बेटा पढ़ लो, ठीक है, आ जाओ बेटा। तो डिग्रेस का मतलब मैंने बताया आपको। अच्छा ये सारे वर्ड क्या हैं बेटा, ये सारे वर्ड आपके पेपर में आ चुके हैं। इनग्रेस, इग्रेस, इसमें से बेटा ये तो आ चुका है, ट्रांसग्रेस तो आ चुका है, तो ये ट्रांसग्रेस ये वर्ड आते रहते हैं आपके पे-, पेपर में। कांग्रेस, इग्रेस, इनग्रेस। तो हमने क्या देखा, हमने ग्रेस से हमने सारे वर्ड देख लिए। फिर अगला वर्ड यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ बेटा डिग्रेस। अब देखो डी का मतलब होता है टू, डी का मतलब क्या होता है, तो आप कहोगे टू होता है बेटा। क्या होता है बच्चे, टू होता है। ग्रेस का मतलब होता है स्टेप। अब आपके जो स्टेप है दो दिशाओं में जाएँगे बेटा, आपके स्टेप दो दिशाओं में जाएँगे तो इसका मतलब आप डेविएट हो जाओगे, डाइवर्ज हो जाओगे। क्या हो जाओगे बेटा, अपने दिशा से भटक जाओगे, जो मेन सब्जेक्ट है उससे भटक जाओगे, उसे हम कहते हैं बेटा डेविएट करना, डाइवर्ज करना। गॉट द पॉइंट? तो इसका मतलब क्या हो जाएगा बेटा, डेविएट करना या फिर डाइवर्ट करना। तो अब आते हैं इस वर्ड को समझते हैं। अब इसको रूट वर्ड से हमने दो चार पांच वर्ड आपको बता दिए कि भाई जैसे डिग्रेस है वैसे इनग्रेस भी याद रखो, वैसे इग्रेस भी याद रखो, वैसे कांग्रेस भी याद रखो और ट्रांसग्रेस भी याद रखो। तो फिर इस बेटा वर्ड पे आते हैं और समझते हैं हम लोग कुछ और यहाँ से वर्ड। अब ये वर्ड का मतलब हुआ डाइवर्ज होना, अपने मुद्दे से भटक जाना। क्या कहोगे, तो आप कहोगे अपने मुद्दे से भटक जाना। A will be the answer, अपने मुद्दे से बेटा भटक जाना। तो फिलहाल में आते हैं ये वर्ड, देखो ये सिनोनिम इसके क्या क्या हैं, आप देख पा रहे हो बच्चे। डेविएट करना, वही करना, डाइवर्ज करना, ड्रिफ्ट होना, या फिर कह सकते हो ये get off the subject, get off the subject, ये बेटा सारे इसके सिनोनिम हो जाएँगे। एंटोनिम क्या होगा, कीप करना, स्टे करना, कीप करना या स्टे करना। तो लिखा हुआ है to leave the main subject, digress करना बेटा। डी का मतलब दो होता है, ग्रेस का मतलब स्टेप। आपके स्टेप दो दिशाओं में चले गए। गॉट द पॉइंट, है ना। आ जाओ बेटा अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सी इनसीडियस, इसका आपको बताना है सिनोनिम। नाउ बेटा आंसर फास्ट। एक बढ़िया सा वर्ड है आपके सामने insidious. C, C will be the answer, deceitful. ठीक है, और जो बच्चों ने आंसर किया है ठीक है, समझते हैं बच्चा इसको।
अच्छा ये बताओ, इसका मतलब कोई बता दे बेटा, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ना पवित्र, पवित्र बोलते हैं ना, इसका मतलब बेटा होता है पवित्र, होली। पीयूष मत बोल देना बेटा, पीयूष नहीं बोलते इसको, ठीक है ना, ऐस बोलते हैं, तो होली होता है। रिलीजियस कह सकते हो बेटा, रिलीजियस पवित्र कह दो, पवित्र। इनएडवर्टेंट का मतलब क्या है? बेपरवाह, लापरवाह, क्या कह सकते हो? इनअटेंटिव, इनअटेंटिव, बेपरवाह, लापरवाह, ये हो जाएगा इनअटेंटिव। नैव का मतलब क्या है बेटा? हैविंग नो एक्सपीरियंस, जिसके पास अनुभव की कमी हो, हैविंग नो एक्सपीरियंस, जिसके पास अनुभव की कमी होती है बच्चा, उसको हम कहते हैं नैव। ऐसा ना? अच्छा, ऐसे इंसान को बेटा, ऐसे इंसान बेटा ऑफन ऑनेस्ट होते हैं, तो इसका मतलब ऑनेस्ट भी होता है, इसका मतलब बेटा ऑनेस्ट भी होता है, इनोसेंट भी होता है, भोला भाला, क्या कहते हो बेटा? भोला भाला, इसके पास अनुभव ही ना हो, बिल्कुल इनोसेंट हो, बिल्कुल ऑनेस्ट हो, तो इसका मतलब हो गया बेटा भोला भाला। अच्छा ये वर्ड क्या है? धोखेबाज, ऐसा जिसका इंटेंशन सही ना हो बेटा, उसको बोलते हैं डिसीटफुल। क्या बोलते हैं? डिसीटफुल, अच्छा वर्ड है, ठीक है। अब आते हैं बच्चे, ऑफ समथिंग अनप्लीजेंट और dangerous gradually and secretly causing harm. ये एक एडजेक्टिव है बेटा, इंसिडुअस एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है ऑफ समथिंग अनप्लीजेंट, कोई ऐसी चीज जो अनप्लीजेंट हो, डेंजरस हो, gradually and secretly causing harm, और उस, वो आपके लिए बिल्कुल ही हार्मफुल हो, ठीक है। तो इसका सिनोनिम हो जाएगा क्राफ्टी, सही है, बिल्कुल सही है, crafty, deceitful, cunning, cunning type का इंसान, सब्टल, बहुत ही अच्छा वर्ड है सब्टल, डिसेप्टिव, जी हाँ डिसेप्टिव भी हो जाएगा। अब एंटोनिम क्या हो जाएँगे इसके? फ्रैंक हो, जो कैंडिड हो, ऑनेस्ट हो, ये इसके एंटोनिम हो जाएँगे, ठीक है। अच्छा, जिस बच्चे को लगेगा हाँ मैं स्क्रीनशॉट लेना है बेटा, तो मैं आपके लिए मतलब वैसे आप ले सकते हो, मैं टाइम आपको दे दूँगा, ठीक है ना। हाँ बेटा बिल्कुल बिल्कुल, हैविंग नो एक्सपीरियंस मतलब अनएक्सपीरियंस। तो बेटा अब हम डिस्कस करने वाले हैं आपसे स्पॉटिंग द एरर, है ना। और आपको पता है इसका कितना अच्छा खासा वेटेज होता है, पेपर में आपके हमेशा आता रहा है, हमेशा से आता रहा है, हमेशा आता भी रहेगा। आपको बताना है स्पॉटिंग द एरर, यानी which part of the sentence has an error, इस सेंटेंस में कौन सा पार्ट है जहां पे एरर है। Question is I have reached the hotel by the time you call me. Now answer fast.
बताओ बच्चे। प्रीति बेटा ये सब मैं बातें बाद में कर लूंगा, ठीक है ना। अभी फिलहाल बेटा पढ़ लो, अभी फिलहाल कोशिश करो कि जितना तुम्हारा एफर्ट है वो यहाँ पे लगाओ, ठीक है ना। ये अभी हम लोगों ने फाइव क्वेश्चन डिस्कस किए सिनोनिम के, कोई मुझे बताया आपके बेटा कितने सही हुए, और इसका आंसर भी करते रहिए। फाइव क्वेश्चन बेटा सिनोनिम के थे, इसमें से कितने बच्चों कितने सही हुए बताइए। फाइव क्वेश्चन में कितने सही हुए आपके? फाइव क्वेश्चन में बेटा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए ये बताएंगे, उसके बाद इसका आंसर भी करेंगे कि इसमें बेटा कहाँ पे गलती है। और तब तक मैं एक क्वेश्चन और लिखता हूं आप सभी के लिए बच्चे। I have reached, I have reached the hotel. अरे वो कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा बच्चे जिसको मैं बस आपको आंसर बता दूंगा, ठीक है ना। मैं तो बता दूंगा बच्चे कि इसका ये आंसर है, ए है, बी है, सी है, नो एरर है, उससे कोई फायदा नहीं मिलने वाला बेटा, कोई भी फायदा नहीं मिलता, तुमको ही पता है बेटा, और हर टीचर को पता रहता है, हर बच्चे को पता होता है, ठीक है। इसलिए बेटा ध्यान समझना, ये क्वेश्चन को अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, है ना। टाइम के पहले आर्टिकल द का यूज नहीं होगा। अच्छा ये बेटा ये भी कोई रूल है क्या? आते हैं बच्चे, समझते हैं इसको ना। By the time you called me. अच्छा ध्यान से देखोगे तो इन दोनों ही सेंटेंसेस में हमने बस यहाँ पे कॉल लिखा हुआ है बेटा, मैंने यहाँ पे कॉल कर दिया है, बाकी सब सेम है। I have reached the hotel by the time you called me. अब देखो बेटा ये बाई जो वर्ड है ना, बाई, ये जो बाई वर्ड है बेटा, इसका मतलब होता है टिल, टिल तक, ठीक है। अच्छा इस बाई का मतलब टिल होता है, तक होता है, सही है सर, बढ़िया है। अब इसके पहले ये सेंटेंस बेटा है ना, आई हैव रिच्ड है द होटल, यहाँ भी है कि I have reached the hotel, अब देख पा रहे हो बाई का मतलब यहाँ भी तक है। इस बेटा बाई का मतलब क्या है, तो आप कहोगे सर यहाँ पे इसका मतलब है टिल। क्या है बच्चा? टिल, टिल यानी तक।
तो ये बेटा पता है ये मेन क्लॉज है, और यहाँ पे जो सेंटेंस बेटा आ रहा है ना, यहाँ पे by the time you call me, इसका नाम है सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज। उससे कोई मतलब ही नहीं है बेटा, मत समझना, कोई दिक्कत नहीं है, जो मैं समझा रहा हूं उसको ध्यान देना। ये जो यू कॉल लिखा हुआ है ये बात पास्ट की नहीं है, सबको पता है भाई, वहां पे तो कॉल्ड है नहीं बेटा, ये कॉल्ड है, ये वी टू है, तो ये पास्ट है। क्या है बेटा, ये पास्ट है, ये पास्ट है बेटा, ठीक है भाई। और ये कह रहा है कि मैं होटल पहुंच चुका था, कब? जब तुमने कॉल किया उस तक, यानी जिस पॉइंट पे तुमने कॉल किया उसके पहले मैं होटल पहुंच चुका था। जिस पॉइंट पे तुमने कॉल किया, जिस पॉइंट पे तुमने कॉल किया उसके पहले मैं होटल पहुंच चुका था। ये कह रहा है बेटा, ये कह रहा है कि वो जो समय था, वो जो समय था, मानो वो हो रहा था नौ बज के दस मिनट, इस टाइम पे तुमने कॉल किया, उस तक मैं पहुंच चुका था। तो ये तो हो गया पास्ट, लेकिन बेटा ये हो जाएगा पास्ट ऑफ पास्ट। क्या होगा बच्चे, तो आप कहोगे ये हो जाएगा पास्ट ऑफ पास्ट। ये पास्ट ऑफ पास्ट के लिए बेटा हैड रिच्ड होगा। क्या होगा, हैड रिच्ड। बेटा हैड के बाद वी थ्री कहाँ आता है, हैड के बाद, हैड के बाद वी थ्री कहाँ आता है? इसका नाम है पास्ट परफेक्ट। इसका यूज कहाँ पे करते हैं, जहां पे पास्ट ऑफ पास्ट की बात होती है बेटा, जहां पे पास्ट ऑफ पास्ट की बात होती है। अब कुछ बच्चों को पता ही नहीं पास्ट ऑफ पास्ट क्या होता है। सुनना बेटा, इसका मतलब है ये पास्ट है, तुमने जब कॉल किया वो पास्ट है, उसके पहले मैं पहुंच गया था, उस तक मैं पहुंच गया था, तो वो पास्ट का भी पास्ट है। तुमने जो कॉल किया वो पास्ट है, लेकिन जो मैं पहुंचा वो पास्ट था पास्ट है। अब यहाँ पे आ जाओ, ये पास्ट की बात नहीं कर रहा है, ये कह रहा है कि जिस पॉइंट पे तुम कॉल करोगे, कब, फ्यूचर में, जिस पॉइंट पे तुम मुझे कॉल करोगे कब, फ्यूचर में, उस पॉइंट तक मैं पहुंच चुका होऊंगा। मानो तुम मुझे कॉल करोगे, तुम मुझे कॉल करोगे नाइन टेन पे कॉल करोगे, है ना, और इसके पहले मैं नौ बजे ही पहुंच चुका होऊंगा, तो ये तुम फ्यूचर में कॉल करोगे। और मैं इस फ्यूचर का भी बेटा पास्ट होता है, फ्यूचर का भी पास्ट होता है, इसको बोलते हैं पास्ट ऑफ फ्यूचर। क्या बोलते हैं, पास्ट ऑफ फ्यूचर। बेटा जहां भी पास्ट ऑफ फ्यूचर की बात होती है वहां पे फ्यूचर परफेक्ट आता है। तो ये हो जाएगा आई विल हैव रिच्ड। क्या होगा बेटा, तो कहोगे आई विल हैव रिच्ड। अरे क्या होगा बच्चा, तो आप बोलोगे I will have reached. Got the point? तो इसमें आएगा विल हैव रिच्ड, इसमें आएगा हैड रिच्ड, क्योंकि ये फ्यूचर का पास्ट है और ये पास्ट का पास्ट है। ये कह रहा है कि जिस पॉइंट पे तुम मुझे कॉल करोगे उसके पहले मैं पहुंच चुका होऊंगा, और ये कह रहा है कि जिस पॉइंट पे तुम मुझे कॉल किए थे उसके पहले मैं पहुंच चुका था। मेरी बात बताओ बच्चे, मेरी बात समझ में सबको आई कि नहीं आई? एक बार सारे बच्चे कमेंट करेंगे और थम्स अप लिखेंगे, थम्स अप सेंचुरियन, और बताएंगे yes sir we have got. Reply fast. और बेटा कहीं पे लिख लेना, पास्ट ऑफ पास्ट के लिए पास्ट परफेक्ट आता है और पास्ट ऑफ फ्यूचर के लिए फ्यूचर परफेक्ट आता है। गॉट द पॉइंट? यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म दी है बेटा तो विल हैव रिच्ड होगा, और यहाँ पे सेकंड फॉर्म दी हुई है पास्ट, तो यहाँ पे हैड रिच्ड हो जाएगा।
चलिए बहुत अच्छी बात है, दुर्गेश को, प्रीति को और सारे बच्चों को मेरी बात समझ में आ गई। बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया। तो ऐसे जब तुम पढ़ोगे ना, तो ऐसे जब क्वेश्चन पेपर में आएंगे तुम्हारा दिमाग काम करेगा। नहीं तो बेटा ऐसे नहीं पढ़ोगे तो अभी कोई बच्चा कह रहा था सर वहां पे द हटा दो, उसको पता नहीं कि बाय द टाइम एक फ्रेज होती है, बाय द टाइम बेटा वहां से द कैसे हट जाएगा। बेटा वो बाय द टाइम जो है ना पूरा का पूरा वो सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, ठीक है। चलो आते हैं बेटा अगले सवाल पे आते हैं। एंड आंसर फास्ट, इसको बताओ बच्चे। एक बार आपको क्वेश्चन लिखता हूं, this house will have built by next week. आ जाओ बेटा, देखो ये क्वेश्चन बेटा ये मैं क्यों लिखा हूं, this house will have built by next week. अब देखो फिर बाय का मतलब तक होता है बच्चा, बाय का मतलब तक होता है और नेक्स्ट वीक की बात कर रहा है, अगले सप्ताह तक ये जो घर है ये बन जाएगा। ये जो बेटा घर है ना, ये जो सब्जेक्ट आपका है, ये जो बेटा सब्जेक्ट है, ये जो होता है ये कोई चीज बनाएगा नहीं, इसे, इसे बनाया जाएगा। इसका मतलब बेटा है ये जो सब्जेक्ट है बच्चे ये रिसीवर है। क्या है मेरे भाई? रिसीवर है। ये जो सब्जेक्ट है भाई रिसीवर है। रिसीवर का मतलब पता है क्या हुआ? ये पैसिव वॉइस में होना चाहिए बेटा। रिसीवर का मतलब ना कि पैसिव वॉइस चाहिए। क्या है बेटा? पैसिव वॉइस चाहिए। और पैसिव वॉइस के लिए आपको पता होगा बी की फॉर्म के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। बी की ये बी की फॉर्म के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। हमें बहुत अच्छे से पता है कि ये जो घर है ये नहीं कोई चीज बनाता है, इस घर को बनाया जाता है, बनाने वाला कोई और होगा। यस नो?
तो इसलिए ये जो हाउस लिखा हुआ है बच्चा, ये जो है वो डूअर नहीं है। डूअर मतलब करता नहीं है, मतलब वो एक्टिव वॉइस नहीं है, वो रिसीवर है। वो उस एक्शन को एक्ट मतलब क्या करेगा, रिसीव करेगा। तो पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस में बेटा बी की फॉर्म के बाद थर्ड फॉर्म आती है। बी की फॉर्म सबको पता है, be is am are was were been, yes और no, be is am are was were, ये सब बी की फॉर्म्स होती हैं। तो ये बेटा ना पता है, ये अभी फिलहाल एक्टिव में है, ये एक्टिव में चल रहा है, ये गलत लिखा हुआ है, हमें चाहिए पैसिव वॉइस। तो बी की फॉर्म बेटा अब चूंकि यहाँ पे हैव के बाद थर्ड फॉर्म लाएंगे बी की, तो यहाँ पे हो जाएगा this house will have been built, will have been built. अब हो गया सही। ये घर कह रहा है, घर जो है ये बन जाएगा अगले सप्ताह, ये पैसिव वॉइस है बेटा। अब जिसको पता है ना वो यहाँ पे देखेगा कि जो एड्स है विल हैव बीन क्योर्ड, तो बेटा ये विल हैव बीन, बीन के बाद थर्ड फॉर्म है तो पैसिव में चल रहा है, सही बात भी है। यहाँ पे जो बेटा ये है ना, ये रिसीवर है, क्या है, रिसीवर है, सही है। ये जो एड्स है वो क्योर हो जाएगा बाई द ईयर, मतलब अगले साल तक, इस बाई का मतलब तक है, अभी मैंने बात करी थी, अगले साल तक ये क्या हो जाएगा कि क्योर हो जाएगा। अब कह रहा है कि बाई साइंटिस्ट, अब बेटा ये जो बाई है ना ये डूअर दिखा रहा है बेटा, बाई का जो डूअर के लिए भी कहते हैं बेटा, बाई के आगे हम डूअर भी लिखते हैं बेटा, तो ये डूअर है। डूअर मतलब कि हम जब पैसिव वॉइस की बात करते हैं तो एक्टिव का जो सब्जेक्ट होता है ना वो बाई के बाद आ जाता है। सबको पता होगा कि बाई के बाद आता है क्योंकि वो डूअर भी दिखाता है। तो इस प्रकार से हम तो यही देख पा रहे हैं कि इसमें कोई भी एरर नहीं है। अब बाकी तुम लोगों ने कोई एरर निकाल दिया तो बहुत विद्वान हो तुम लोग, ठीक है ना। तो बेटा इसमें कोई भी एरर नहीं है बच्चा, इसमें कोई भी एरर नहीं है, नो एरर, ठीक है। नहीं बेटा दुर्गेश, विल हैव बीन के बाद बेटा बहुत सारे कंडीशंस होते हैं। विल हैव बीन के बाद एडजेक्टिव भी आता है और विल हैव बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है पैसिव वॉइस में, ठीक है। क्योंकि बेटा बीन जो लिखा है ना वो बीन बी की फॉर्म्स है, वो लिंकिंग वर्ब भी होती है बेटा, है ना, तो इसलिए उसके आगे नाउन या एडजेक्टिव या प्रोनाउन भी आ सकता है, प्लस बी की फॉर्म के बाद थर्ड फॉर्म आएगा तो पैसिव भी हो जाएगा, ठीक है। आप एक बात तो कंफर्म है कि विल हैव बीन के बाद कभी फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी बेटा, विल हैव बीन के बाद कभी फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी, कभी भी नहीं आएगी, ठीक है। ठीक है, next now answer fast. It did not admitted that team had played badly the previous day.
सही से बेटा पढ़ के रिप्लाई करिए। अब देखता हूँ कि आप लोग कितना सही कर पा रहे हो, ठीक है ना, क्योंकि एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। चलो अंजलि कह रही है ए पे टिक होना चाहिए। बेटा अंजलि बताओगी वाई, क्यों? अंजलि तुम ये भी लिख सकती हो कि सर इस वजह से ए पार्ट को टिक करना चाहिए। ऐसा क्यों होगा अंजलि? अच्छा ध्यान देना, ये जो वर्ड है ना, ये डू है, डू ये है, ये, ये हेल्पिंग वर्ब है, सभी को पता है हेल्पिंग वर्ब है। तो क्या होती है बेटा? हेल्पिंग वर्ब। वैसे डज भी होता है हेल्पिंग वर्ब, ये हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट इंडेफिनिट की हेल्पिंग वर्ब होती है, यस और नो। इसके अलावा डिड भी आता है, क्या आता है मेरे बेटा? डिड भी आता है बच्चा, डिड भी आता है। तो डू, डज या डिड के साथ बेटा, डू या डज, डू, डज या डिड के साथ हमेशा हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, सबको पता होगा। डू, डज, डिड के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। अब इस पे तुमको मैं एग्जांपल देता हूं, बताना। शी डैश अ कार, और एक लिखता हूं she does not dash a car. बेटा इस ब्लैंक को आपको फिल करना है और आपके पास ऑप्शंस हैं। इस ब्लैंक के लिए बेटा ऑप्शन दे दे रहा हूं कि यहाँ पे हैज आएगा, कि हैड आएगा, कि हैव आएगा, कि हैविंग आएगा। बताओ बच्चे, ये जो ब्लैंक है इसको फिल करना है। ये जो ब्लैंक है इसमें हैज आएगा, हैड आएगा, हैव आएगा कि हैविंग आएगा। तो इस ब्लैंक में क्या आएगा? हैज आएगा, कि हैड आएगा, कि हैव आएगा, कि हैविंग आएगा। ये बताओ अंजलि बेटा, ध्यान से मेरी बात सुनना बेटा, जो मैं कह रहा हूँ, ठीक है। वो तो तुमने बता दिया डिड के बाद फर्स्ट फॉर्म आती है, ठीक है बेटा, बहुत अच्छी बात है तुम ऐसा बता रही हो तो, लेकिन बेटा अभी बातें आगे भी हैं जहां बच्चे फंस जाते हैं, ठीक है। फिलहाल बेटा इसका रिप्लाई कर दो, इस ब्लैंक में क्या आना चाहिए? हैज आएगा, हैड आएगा, हैव आएगा, हैविंग आएगा, शी डैश अ कार। यहां बताओ शी डज नॉट, इस ब्लैंक में क्या आएगा? बताओ बच्चे, आंसर फास्ट।
फर्स्ट में हैज या हैड आएगा, फर्स्ट में हैज या हैड, ठीक है, और सेकंड में हैज। अब बेटा अंजलि मुझे पता है तुम ये रिप्लाई करने वाली हो, है ना। देखो बेटा ये तुम सही बताई हो कि इसमें तो हैज भी आ सकता है कि शी हैज अ कार, उसके पास एक कार है, या फिर शी हैड अ कार, ये भी सही है, शी हैड अ कार, ये भी सही है बेटा। तो यहाँ पे हैज भी आएगा और हैड भी आएगा, आगे ना मेरे भाई, यहाँ पे हैज भी आएगा हैड भी आएगा, सही है बेटा। शी हैज अ कार, उसके पास कार है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। अच्छा उसके पास कार थी तो ये वी टू आ जाएगा, जी हाँ ये भी सही है। लेकिन बात इसकी बेटा हो रही है she does not dash a car. अब देखो डज आ गया, बट डज ये है, ये बेटा डज एक हेल्पिंग वर्ब है, डज ये है, बोला डज है बेटा। अब जैसे ही मैंने कहा डज लिखा तो अब अंजलि ने आंसर किया कि सर हैज आएगा। कई बच्चों बेटा, कई बच्चे भी आंसर करेंगे हैड आएगा। अब बेटा मेरी बात सुनो, ये जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की हम बात कर रहे हैं ना बेटा, ये डू डज डिड के बाद जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है ये बच्चा बेस वाली आती है बेटा, ये बेस वाली फॉर्म होती है, बेस वाली, ये बेटा बेस वाली फॉर्म होती है। क्या होती है? तो आप कहोगे सर ये बेस वाली फॉर्म है। अब तुम कहोगे ये कौन सी बात हुई सर, ये बेस वाली फॉर्म कौन होती है सर, ये बेस वाली फॉर्म कहाँ से आ जाती है? तो ध्यान से सुनना बच्चे, ये जो बेस वाली फॉर्म है वो क्या होती है, मेरी बात को समझना बेटा। ये ऐसी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जिसके अंत में एस या एस न लगा हो, क्या कहा मैंने, ऐसी वर्ब की फॉर्म, वैसी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जिसके अंत में एस या एस न लगा हो बेटा, उसे हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कहते हैं। और बेस वाली फॉर्म है बेटा, क्या है बच्चे? तो आप कहोगे सर वो बेस वाली फॉर्म है, अरे हाँ कि ना तो बेटा ये बेस वाली फॉर्म है, इसके बाद ना हैज नहीं आएगा, इसके बाद बेटा हैव आएगा, हैव आएगा बेटा, हैव, हैव आएगा। ये बेस वाली फॉर्म है। She does not have, she did not have, she do, I do not have, ऐसे, गॉट इट। तो इसके बेटा आगे ना डू लिखना हो बेटा, डू डज में तो डू आएगा, do, I did not do my work, she does not do her work, they do not do her work, do आएगा बेटा, डू बेस वाली फॉर्म है। ऐसे मैं कहूं गो तो गो आएगा बेटा, गो आएगा। He did not go, she does not go, they do not go, नहीं यहाँ बेटा, यहाँ पे प्ले आएगा, प्ले, प्लेज नहीं आएगा। तो आप देख पा रहे हो ये बेस वाली फॉर्म है बेटा जिनमें एस या एस नहीं लगा होता है, यही बेटा फर्स्ट फॉर्म है। तो जब भी तुम फर्स्ट फॉर्म कहो ना उसको बेटा ये बोलो बेस वाली फॉर्म जिनमें एस या एस नहीं लगा होता है। अब इसी के बेटा सिंगुलर फॉर्म है इसका। अच्छा इसका बेटा एक नाम और है, इसका नाम है प्लूरल वर्ब। जिन बच्चों को पता हो बेटा सेकंड नाम इसका ही होता है।
जिनके अंत में एस या एस न लगा हो। सही है सर, बिल्कुल सही है। अब इसका सिंगुलर फॉर्म बेटा जो होता है ना, इसका बेटा फर्स्ट फॉर्म अभी होती है, ये बेस वाली है। अब फर्स्ट फॉर्म एक और है बेटा इसका, लेकिन ये जो फर्स्ट फॉर्म है इसका ये जो होती है ये सिंगुलर फॉर्म होती है। सिंगुलर फॉर्म, सिंगुलर फॉर्म क्या होती है, सिंगुलर वर्ब क्या होती है? अभी मानो हैव है तो यहाँ पे हैज कर दो, सिंगुलर फॉर्म हो गया। ये इसके आगे नहीं आती है, इसके आगे बेस वाली आती है, जिसको लोग वी फाइव कहते हैं। कुछ बच्चे इसको सिंगुलर वर्ब को वी फाइव कहते हैं, जबकि वी फाइव नहीं होता बेटा, वो वर्ब की फर्स्ट ही फॉर्म होती है। तो वहाँ पे हैज हो जाएगा, यहाँ पे डज हो जाएगा। अरे क्या हो जाएगा बेटा, डज हो जाएगा। यहाँ पे गो है तो गोज हो जाएगा। इस तरीके से मेरी बात को समझो। अब जिस बच्चे को पता है वो कहेगा कि सर डज के बाद तो ये हैज नहीं आएगा क्योंकि हमको बेस वाली फॉर्म चाहिए, है तो नहीं आने वाला। अच्छा बेटा डज के बाद तो ये हैड तो सेकंड फॉर्म होती है, हैड भी नहीं आने वाला। अभी आईएनजी भी नहीं आती है इसके आगे, इसके आगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है बेस वाली। तो इन चारों में एक ही ऑप्शन है जो यहाँ पे आएगा, क्या आएगा, है। क्या आएगा बच्चा, तो आप कहोगे हैव आएगा। अब एक बार सारे बच्चे बताओ कितने बच्चों को मेरी बात समझ में आई है? एक बार सारे बच्चे कमेंट करेंगे और बताएंगे yes sir we have got. जो मैंने बात करी है बेटा कि इनके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी बेस वाली। बेस का मतलब ऐसी वर्ब जिनके लास्ट में एस एस न लगा हो। बेटा इसको रटने के बाद बच्चा ना कंफ्यूज होता है, मैं समझ रहा था ये तो कर ले जाओगे, ये नहीं कर पाओगे तुम, ठीक है। इसलिए मैंने कहा कि जब भी क्लास हो तो हम लोग कॉन्सेप्ट की बात करेंगे, लॉजिक की बात करेंगे। ऐसा बिल्कुल बेटा हर लैंग्वेज में every language has logic and concept, हर भाषा में लॉजिक्स होती हैं, कॉन्सेप्ट्स होते हैं, और एक बार उसको पढ़ लोगे समझ लोगे कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बाकी ऐसे रूल रट्टा मारते रहोगे कोई फायदा नहीं होने वाला, ठीक है। बढ़िया, तो आंसर क्या होगा बेटा इसका? आंसर इसका हो जाएगा A, A will be the answer. आसान सा आंसर है, सबको पता भी है कि डिड आया हुआ है तो यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, बाकी ना यहाँ पे क्या आएगी बेटा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सही है भाई, A will be the answer. C, Nitish Kumar took oath as Chief Minister of Bihar for a record 9 time. बताओ बच्चे इसका आंसर।
समझते हैं भाई इसको। नीतीश कुमार टुक, तो ये सब्जेक्ट हो गया नीतीश, ठीक है, और ये टुक सेकंड फॉर्म हो गई ना, बात पास की चल रही है। तो इन्होंने क्या लिया, ऑथ लिया, ठीक है, ये इसका ऑब्जेक्ट हो गया बेटा, इस वर्ब का ये ऑब्जेक्ट हो गया और नाउन है, सही है। As chief minister of Bihar for a record 9 time, तो ठीक है, ये तो बिल्कुल सही बेटा, ये फ्रेज है, पूरी फ्रेज है बेटा, इसका नाम है प्रेपोजिशनल फ्रेज, ये फॉर प्रेपोजिशन है और ये इसका अपना ऑब्जेक्ट है, रिकॉर्ड 9 टाइम, सही है, एकदम कोई भी गलती यहाँ नहीं है। अब लेकिन वहां समझते हैं थोड़ा सा, अच्छा ध्यान देना, ये लिखा हुआ है ना चीफ मिनिस्टर, भाई कहाँ के बेटा चीफ मिनिस्टर हैं, बिहार के। तो बेटा ये जो है ना चीफ मिनिस्टर बेटा, ये नाउन है, ये नाउन है, सबको पता है नाउन है, बिहार भी नाउन है। जब बेटा नाउन के बाद ना ऑफ आए और फिर एक नाउन आ जाए, तो ना बच्चे जब कोई नाउन आए और फिर ऑफ आए फिर से एक नाउन आ जाए, तो ये जो नाउन, ये जो पहला वाला नाउन है बच्चे, इस नाउन के पहले जनरली बेटा हम द का यूज करते हैं, मतलब 95%, 5% मैं छोड़ रहा हूँ क्योंकि बेटा कुछ ऐसी कंडीशन है जहां नहीं भी होता है, लेकिन बेटा पेपर में क्वेश्चन आएगा वहां पे बिल्कुल इसको अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब बच्चे लिखा ना नाउन ऑफ नाउन, मैंने बात करी, ये नाउन ऑफ नाउन है तो यहाँ पे द लिख दो बेटा, द आएगा, the chief minister of Bihar. वैसे बेटा चीफ मिनिस्टर के लिए द आता है, सीएम के लिए द आता है, पीएम के लिए द आता है, डीएम के लिए द आता है, प्रेसिडेंट के लिए द आता है, ये हर बच्चा पढ़ रहा होता है, पहले से ही पढ़ रखा होता है, सही है। लेकिन जो नाउन ऑफ बेटा नाउन की बात हम कर रहे हैं ना, उसको ध्यान देना बेटा। मैं बोलूं कि where is the charger, where is the charger of my phone, बच्चा यहाँ द आ जाएगा, क्यों आएगा, क्योंकि किसका चार्जर, अरे मेरे फोन का चार्जर, तो बड़े डेफिनेट हो गया भाई, कहाँ के सीएम, बिहार के सीएम। तो बच्चे ये जो चार्जर है ना ये नाउन है, और ये जो माई फोन में फोन है ये भी नाउन है, तो द आ जाएगा, सही है, ये भी द आ जाएगा बेटा, बिल्कुल द आना चाहिए, है ना, यस नो। अब बेटा एग्जाम्पल में लिखता हूं, बताना जरा इसको बेटा, बताना सब लोग। एग्जाम्पल लिखा, he is dash Virat of our team.
बताओ बच्चा, इस ब्लैंक में क्या आएगा? He is dash Virat of our team. इसको बताएंगे सारे बच्चे एक बार। इस ब्लैंक में क्या आएगा? ऑप्शंस हैं कि उस ब्लैंक में ए आएगा, एन आएगा, द आएगा कि नन, कि कुछ भी नहीं आएगा। ये ऑप्शन है बेटा। इस ब्लैंक में बताइए क्या आना चाहिए, इस ब्लैंक में क्या आएगा? He is the Virat, a Virat, an Virat की नन, कुछ भी नहीं आना चाहिए। समझो बेटा, मैंने कहा जब नाउन ऑफ नाउन आए, देखो ये भी नाउन है ना, ये नाउन है। अरे तुमने एक बात पढ़ रखी होती है कि विराट एक प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन के पहले आर्टिकल नहीं आते। जी हाँ बिल्कुल सही बेटा, ये बात बिल्कुल सही है कि जब भी कोई प्रॉपर नाउन आता है तो उसके पहले आर्टिकल नहीं आते, बिल्कुल नहीं आते बेटा, सही बात है। लेकिन ये पता है क्या रहा है कि वो मेरे टीम का विराट है, मैं उस विराट की नहीं बात कर रहा हूं जो टीम इंडिया में खेलता है, नहीं बेटा, वो ही की बात कर रहा हूं मैं कि जो ही है वो मेरे टीम का विराट है। तो ये जो विराट है उसको हम as a common noun use कर रहे हैं, ये विराट की क्वालिटीज हैं ही के अंदर, तो एज अ कॉमन नाउन हम इसको यूज कर रहे हैं। और विराट नाउन है जी और टीम भी नाउन है, अरे टीम भी नाउन है, यस नो, ये विराट भी नाउन है और टीम भी नाउन है बेटा। आर तो एडजेक्टिव होता है, आर टीम बेटा यहाँ नाउन है। मैंने कहा नाउन ऑफ नाउन आएगा, द का यूज कर लेना। तो बेटा यहाँ पे जो बच्चों ने याद रखा है बेटा कि प्रॉपर नाउन के पहले द का यूज नहीं करते हैं, जी हाँ ये बात तो सही है, लेकिन यहाँ पे लागू नहीं होती है बेटा। यहाँ पे द आएगा ही आएगा, क्योंकि जो विराट है अब वो प्रॉपर नाउन नहीं है बेटा, अब वो as a common noun use हो रहा है, as a common noun use हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे बिल्कुल लिख सकते हो कि he is the Virat of my team, she is the Lata Mangeshkar of my class, of my college, ऐसे बिल्कुल भी लिखो बेटा, बिल्कुल वहां द का यूज होता है। गॉट द पॉइंट? तो बच्चा अंजलि यहाँ पे नन नहीं आएगा बेटा, क्योंकि तुमको भले ये बात पता हो, हर बच्चे को पता होती है ना कि ये आ, कहीं भी प्रॉपर नाउन आता है वहां पे आर्टिकल नहीं आते, सही बात है बेटा, लेकिन ये प्रॉपर नाउन नहीं है, ये विराट को हमने as a common noun use किया है। हम तो कह रहे हैं ना कि वो हमारे टीम का विराट है, अरे हमारे टीम का विराट है, यस नो, तो द का वहां यूज हो जाएगा। She is the Lata Mangeshkar of my college, he is the Gandhi of this town. वो इस टाउन के गांधी है, मतलब गांधी वो नहीं है, गांधी के जैसे उनके अंदर क्वालिटी है, ठीक है भाई। तो आंसर क्या होगा बेटा? तो यहाँ द आएगा, B will be the answer, answer B हो जाएगा, सही है।
नेक्स्ट, सारे बच्चे एक बार अच्छे से इसको रीड करेंगे और इसका आंसर बताएंगे। सारे बच्चे एक बार जल्दी से इसको रीड करेंगे और इसका आंसर बताएंगे। Which part of the sentence has an error? अभी किसी बच्चे का आंसर नहीं आया है, अभी तक किसी बच्चे का आंसर नहीं आया है। द क्रैश ऑफ रशियन प्लेन, ये कह रहा है plane with Ukraine, with Ukrainian prisoners of war on board have once again shown how delicate the situation between two countries. ये क्वेश्चन है बेटा, और अभी तक किसी बच्चे का आंसर नहीं है। बेटा ध्यान से मेरी बात सुनना। ये द क्रैश क्या है बेटा, ये इसके बाद ऑफ आया तो ये समझ जाओ कि ये बेटा सब्जेक्ट बनने वाला है, ये सब्जेक्ट है। और याद रखना जब भी कोई सब्जेक्ट आती है बच्चे तो उसका बेटा वर्ब आती है। ये जो सब्जेक्ट है इसका वर्ब तो आएगा, वो वर्ब यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे आए, यहाँ पे आए, यहाँ पे आए, माने बेटा हर वर्ब का अपना, बेटा हर सब्जेक्ट का अपना कोई ना कोई वर्ब होता है, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। अब देखो ये ऑफ लिखा है ना, ऑफ रशियन प्लेन, तो ये ऑफ हो गई प्रेपोजिशन और ये इसका हो गया ऑब्जेक्ट पूरा, ये टोटल। अभी वर्ब इसकी नहीं मिली बेटा, ये सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट है और ये सिंगुलर है, इसकी वर्ब अभी तक नहीं मिली। अच्छा विद क्या हो गया, फिर विद हो गई प्रेपोजिशन और यूक्रेनियन प्रिजनर्स इसका हो गया ऑब्जेक्ट, ठीक है सर। ऑफ अगेन ऑफ क्या हो गई प्रेपोजिशन, वॉर इसका हो गया ऑब्जेक्ट, ऑन क्या हो गई प्रेपोजिशन, बोर्ड इसका हो गया ऑब्जेक्ट। अब हमें वर्ब मिली है, हाँ जी अब हमें वर्ब मिली है, क्या मिली है बेटा, है वंस अगेन सोन, ये हेल्पिंग वर्ब और ये मेन वर्ब, ये तो मेन वर्ब है थर्ड फॉर्म, लेकिन हमें हेल्पिंग वर्ब जो आया है, हमें पता है कि हैव होता है प्लूरल वर्ब, जो बिल्कुल ही गलत है, ये तो हो नहीं सकता, क्योंकि बेटा ये द क्रैश है, ये सिंगुलर है, यस और नो, तो हैव के प्लेस पे हमें हैज लिखना पड़ेगा। क्या लिखोगे, है। देखो ये जो सब्जेक्ट है इसकी वर्ब यहाँ पे थी, गॉट इट। अब इतनी मेरी बातें समझ में आ गई हैं तो एक मैं और एग्जांपल लिखता हूं, सारे बच्चे बताएंगे। मैंने एग्जांपल लिखा अमित like his friends are honest. चलो चाहे काम करते हैं, चलो ठीक है, आर ऑनेस्टली। बताओ बेटा जल्दी बताओ सब लोग, अरे बच्चे बताएंगे जल्दी से भाई। Amit like his friends are honest. हाँ बढ़िया अंजलि, बहुत बढ़िया बेटा, इसको बताओ। Amit like his friends are honest. Amit like his friends are honest. बेटा Amit like his friends are honest में कोई एरर है भी या नहीं है, ये बताओ बस। अंजलि कह रही सर लाइक्स आएगा, मुझे बेटा पता था कि अब तुम लाइक्स बताओगे, हर बच्चे बेटा बताएंगे लाइक्स। सुनो बच्ची, तुमने इसको यदि वर्ब मान लिया बेटा, इसको वर्ब मान लिया, Amit likes his friend, Amit अपने फ्रेंड्स को लाइक करता है, ठीक है। ये बताओ ये आर ऑनेस्ट कहाँ से आ रहा है फिर? ये भी तो वर्ब आ रही है ना बेटा, ये आर भी तो वर्ब है और ये भी वर्ब तुमने मान लिया, तो ये भी वर्ब, ये भी वर्ब, दो वर्ब बिना कंजंक्शन के नहीं आती है बेटा, ठीक है। आप समझो, यदि ये क्वेश्चन बेटा मैं लिखूं यहाँ पे ना कि अमित लाइक हिज फ्रेंड्स, यदि ये ऐसे क्वेश्चन हो तो इसको मैं सही मानूंगा जो तुम कह रही हो कि सर यहाँ पे लाइक नहीं होगा लाइक्स होगा। क्या होगा बेटा? लाइक्स होगा। हाँ जी सही है, तो कि ये सब्जेक्ट हो जाएगी, इसका वर्ब हो जाएगा और ये इस वर्ब का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, तो अमित अपने फ्रेंड्स को लाइक करता है, ठीक है, एकदम सही है बेटा, ये गलत होता। लेकिन यहाँ पे लाइक्स आप नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते बेटा? सुनना, ये जो लाइक वर्ब है ना बेटा, ये जो लाइक वर्ड है, सारे बच्चे ध्यान से मेरी बात को सुनेंगे और अभी बताएंगे भी कि सबको मेरी बात समझ में आई या नहीं आई। एक बार सारे बच्चे कमेंट करेंगे और लिखेंगे हम सब सेंचुरियन, और सारे बच्चे बताएंगे बेटा। फिलहाल मैं अपनी बात कह ले रहा हूँ, सुनना। ये जो लाइक वर्ड है बेटा, ये जो लाइक वर्ड है, ये वर्ब भी है और ये प्रेपोजिशन भी है। क्या है मेरे भाई? ये वर्ब भी है और ये प्रेपोजिशन भी है। बेटा ये वर्ब होता है तो इसका मतलब होता है किसी को पसंद करना, प्रीफर करना। क्या होता है बच्चे? तो आप कहोगे पसंद करना। अरे क्या होता है लल्ला? आप कहोगे पसंद करना। यस नो?
और ये जो यदि लाइक प्रेपोजिशन है बेटा तो इसका मतलब होता है के जैसे। क्या होता है बेटा? तो आप कहोगे के जैसे। यदि बेटा प्रेपोजिशन बेटा होगा तो हो जाएगा के जैसे, सिमिलर टू बेटा के समान, के जैसे, के समान, के जैसे, कह सकते। तो बच्चा इसको तुमने वह मान लिया कि अमित अपने फ्रेंड्स को लाइक करता है, जी हाँ सही है, एकदम सही था। लेकिन यहाँ पे कहोगे ना कि अमित अपने दोस्तों को पसंद करता है, है ऑनेस्ट, अमित अपने दोस्तों को पसंद करता है, है ऑनेस्ट, ये कहना सही है क्या? ये लॉजिकल है? नहीं है बेटा। तो पता है क्या कह रहा है, ये जो लाइक है ना बेटा, यहाँ पे लाइक ये सब्जेक्ट है और लाइक इसकी वर्ब नहीं है, ये लाइक है यहाँ पे प्रेपोजिशन, इसका मतलब होता है के जैसा। क्या होता है? के जैसा। तो कह रहा है कि अमित अपने दोस्तों के जैसे ही ऑनेस्ट है, मतलब जैसे उसके फ्रेंड्स हैं वैसे ही अमित भी है। ऐसा नो, जैसे उसके फ्रेंड्स हैं वैसे अमित ही भी है। ऐसा नो, ये बात समझ में आ रही होगी। तो बेटा ये जो वर्ड लिखा ना लाइक हिज फ्रेंड्स, ये लाइक हो गई प्रेपोजिशन, ये इसका हो गया ऑब्जेक्ट। अरे क्या हो गया मेरे भाई? तो आपका हो गया ऑब्जेक्ट। हमने कहा ना कि जब भी कोई प्रेपोजिशन बेटा आएँगे उसका अपना ऑब्जेक्ट आएगा। बोलते हो ऑन दी टेबल, अरे क्या बोलते हो? ऑन दी टेबल, तो ऑन क्या होती है? प्रेपोजिशन, टेबल उसका ऑब्जेक्ट, यस नो। इन द कार, तो इन क्या होती है? प्रेपोजिशन, कार उसका अपना ऑब्जेक्ट। तो जब भी कोई प्रेपोजिशन आती है तो उनका अपना ऑब्जेक्ट आता है और हंड्रेड परसेंट आता है। तो भाई अब इसको प्रेपोजिशन ही मानना पड़ेगा कि वर्ब है नहीं, तो ये हो गया इसका ऑब्जेक्ट। और बेटा वर्ब जो होती है वो हमेशा अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट आती है, ये है वर्ब, तो इसके अकॉर्डिंग अमित सब्जेक्ट है। बेटा वर्ब हमेशा अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट आएगी, वर्ब यही तो है, वर्ब ये तो रही नहीं। तो इसका मतलब अमित के लिए अकॉर्डिंग बेटा ये इज आ जाएगा, अकॉर्डिंग टू अमित ये इज आ जाएगा। तो बोलोगे Amit like his friends is honest. अरे इस बात को ऐसे भी कह सकते हो कि Amit is honest like his friends, ऐसे भी कह सकते हो। तो बेटा यहाँ पे लाइक आ जाए, अनलाइक भी आ सकता था, अनलाइक बच्चे यहाँ पे अनलाइक भी आ सकता था, लाइक ही नहीं, यहाँ पे अनलाइक भी आ सकता था, ये भी आ सकता था, तो कोई दिक्कत नहीं थी, ये भी आ सकता था, ये भी आ सकता है, क्योंकि अनलाइक भी होती है प्रेपोजिशन, इसका मतलब होता है के जैसे नहीं, के जैसे नहीं, ठीक है। अब बताओ बेटा सबको समझ में आया नहीं आया? तो अंजलि को समझ में आया, अंजलि लिखा भी है थम्स अप सेंचुरियन, एक बार सारे बच्चे बताएँगे, have you all understood और नॉट। और मानो बेटा मैंने इसका आंसर बता दिया आपको, आप खुश हो गए, ठीक है सर बढ़िया बढ़िया, C will be the answer. बच्चे ये तो समझ गया तुम, लेकिन यहाँ पे तो गलती होगी ना, यस नो। तो ये कोशिश करो कि ये क्वेश्चन तुम समझ रहे हो बेटा, तो इससे बनने वाले जितने भी क्वेश्चंस होते हैं सब पे तुम्हारा दिमाग काम करे, वो जब एग्जाम में जब क्वेश्चंस आए तो तुम अच्छे से उसको सॉल्व कर पाओ, ठीक है।
हाँ बच्चे बिल्कुल दुर्गेश, आर के प्लेस पे इज आएगा बेटा, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। चलो तो सारे बच्चों को मेरी बात समझ में आई है? अगले क्वेश्चन पे आते हैं बेटा, बी आंसर होगा इसका, इसको बताओगे सर। अच्छा पहले बताओ मुझे टेन क्वेश्चन में कितने बच्चों के आंसर्स दस में से एटलीस्ट दस में से दस सही हुए या नाइन या एट, ठीक है, दस में से दस सही हुए कितने हुए? नाइन हुए, एट हुए, सेवन हुए, सिक्स हुए। तो बेटा आपने खुद का मूल्यांकन भी करना आप सभी को, ठीक है ना, क्योंकि आप एग्जाम देने जा रहे हो जी अगले आने वाले टाइम पे, ठीक है ना, अप्रैल में आपका पेपर है, तो ये इस बात को बिल्कुल ध्यान में रखिए कि हमने दस क्वेश्चन सॉल्व किया और कितना हमारे सही हुए, ठीक है। बेटा मुझे भी आता है कि आपको मैं बताऊंगा ये इसका आंसर होगा ऐसे ऐसे, बेटा ऐसे यूट्यूब की दुनिया में खूब चलता है, खूब चलता है बेटा। तो कोशिश करो कि आंसर जानने की, मतलब आंसर तो जानोगे ही जानोगे, लेकिन उसकी जो मतलब आए बाएं जो होता है ना बेटा, उसे कहते हैं लर्निंग। जो क्वेश्चन और आंसर के जो बीच में होता है ना, क्वेश्चन और आंसर देख रहे हो, ये इसके बीच में होता है लर्निंग, इसका नाम है लर्निंग, सीखना। यहाँ पे बेटा अपना एफर्ट लगाओ, यहाँ पे अपना एफर्ट लगाइए, यहाँ पे एफर्ट लगाइए आप, फिर देखिए जब यहाँ पे एफर्ट लगाएंगे तो ये आंसर तो अपने आप आएंगे। बढ़िया बेटा, पांच सही हुए, बहुत ही बढ़िया। चलो तो इसका, इसका आंसर तुम लोग क्या बता रहे हो? देखो बेटा ये पुट आउट है ना, पुट आउट, तो पुट देखो पुट ना एक वर्ब है, तो बेटा पुट आउट का मतलब होता है ना, पुट आउट लिखता हूं मैं पुट, तो बेटा पुट आउट का मतलब होता है ना किसी कैंडल को या किसी भी आग को बुझा देना, टू एक्सटिंग्विश करना बेटा, ठीक है, ये इसका मतलब होता है एक्सटिंग्विश करना, माने किसी चीज को बुझा देना, पुट आउट। तो ये तो बेटा होगा नहीं, you should put dash the money if you want to buy a new house, तो ये होने वाला नहीं है, ठीक है, ये तो इसका आंसर नहीं होगा। पुट ऑफ का क्या मतलब है सर? तो बच्चे पुट ऑफ का मतलब होता है, लिख देता हूं मैं पुट ऑफ, पुट ऑफ का मतलब होता है ना कोई चीज पोस्टपोन कर देना। क्या करना बेटा, तो आप कहोगे पोस्टपोन करना, पोस्टपोन करना बेटा मतलब टू कैंसिल कर सकते हो, टू कैंसिल। इसी का बेटा एक और एक, एक और है फ्रेजल वर्ब, उसको बोलते हैं कॉल ऑफ। इसका बेटा मतलब कॉल ऑफ भी होता है, कॉल ऑफ कैंसिल करना, कॉल ऑफ। पुट ऑफ या कॉल ऑफ सेम ही होता है, पुट ऑफ या कॉल ऑफ सेम ही होता है बेटा। पुट ऑन का मतलब, अच्छा पुट ऑन का मतलब होता है, पुट ऑन, पुट ऑन का मतलब होता है कोई चीज टू वियर कर दो, टू वियर पहनना। Please put on the new dress, please put on the new dress, please wear the new dress. Put off, the meeting has been put off या फिर कॉल्ड ऑफ, मतलब पोस्टपोन्ड, कोई चीज कैंसिल हो जाना। पुट आउट एक्सटिंग्विश करना, please put out the candle, ठीक है। एक बेटा होता है ना पुट अप विद, एक फ्रेजल वर्ब होती है put up with, put up with. Put up with means to tolerate, इसका मतलब होता है टू टॉलरेट, टू टॉलरेट करना, है ना। मैं कहूं I can not put up with your rude behaviour, I can not put up with your rude behaviour, मतलब I can not tolerate your rude behaviour. ये इनके मीनिंग्स हैं, put out, put off, put on, put up, put up with, ठीक है बच्चा। सबको ही बेटा याद कर लो बेटा, याद ना कर लो बेटा, इसका स्क्रीनशॉट ले ले सारे बच्चे, पेपर में आते रहते हैं। अब बच्चा समझना, देखो पुट, वैसे बेटा पुट इन का मतलब होता है ना, पुट इन का मतलब होता है to make an effort. Put in का मतलब होता है to make an, to make efforts, to make effort, जो एफर्ट्स लगाते हैं ना उसको बोलते हैं put in, to make efforts, ठीक है। He has put in a lot to complete the work, मतलब he has, he has put efforts to complete the work. Put in का मतलब होता है ना कोई चीज एफर्ट लगाना, ठीक है। अब बेटा समझना, ये जो वर्ड है ना बेटा कंफ्यूज बिल्कुल ना होना। पुट बाई या पुट बाई का मतलब बेटा होता है कोई चीज पैसा सेव करना। पुट बाई का मतलब होता है कोई बेटा पैसा to save money for future, to save money for future use, है ना, टू सेव मनी बेटा फॉर फ्यूचर, फॉर ये होता है put by, to save money for future, ठीक है।
ऐसे बेटा पुट बाई भी होता है, पुट असाइड भी होता है। पुट असाइड का मतलब भी यही होता है। पुट बाई और पुट असाइड का मतलब होता है to save money for the future. Again सुनो बच्चे, पुट आउट बुझा देना, पुट ऑफ मतलब कॉल ऑफ, कैंसिल करना। The meeting has been put off, the meeting हैज बीन कॉल्ड off, the meeting has been postpone कह सकते हो। Put on to wear, put up with to tolerate, put in मतलब होता है टू मेक एफर्ट्स, कोई एफर्ट्स लगाना। पुट बाई या पुट असाइड का मतलब होता है to save money for future, ठीक है। अब बच्चे पता है क्या, ये जो है ना, ये जो इन है ना बेटा, यहाँ पे चाहिए था बाई, यहाँ पे बेटा चाहिए था बाई। पुट बाई का मतलब होता है पैसा इकट्ठा करना। बेटा यहाँ पे सारे बच्चे पर बाई कर लेंगे, पुट बाई लिख दो बेटा। पुट, पुट बाई का मतलब होता है पैसा क्या करना, यू शुड, अच्छा ये तो होगा नहीं। पुट इन बेटा, पुट इन का मतलब पता है टू, टू मेक एफर्ट्स होता है, एफर्ट्स लगाना, ठीक है। आप लिख दो बेटा यहाँ पे पुट बाई। पुट बाई का मतलब होता है, पुट असाइड का मतलब भी सेम ही होता है बच्चा, to save money for future, ठीक है। ठीक है अंजलि बेटा, चलो मेरी जब अगली क्लास होगी ना तो मैं फ्रेजल वर्ब मतलब एक ठीक ठाक में करा दूंगा, ठीक है बच्चे। क्लास में कराता हूँ बेटा, जितनी मेरी क्लासेस चलती हैं ना, ऑफलाइन बैचेज या ऑनलाइन बैचेज, सब में मैं कराता हूँ। पुट से बनने वाले फ्रेजल वर्ब, पुट से बनने वाले, मेक से बनने वाले, कम से बनने वाले, गेट से बनने वाले, फॉल से बनने वाले, बहुत सारे वर्ब्स होती हैं जिनसे बनने वाले फ्रेजल वर्ब मैं डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो बताओ बच्चे, मेरी बात समझ में आ गई? एक बार सारे बच्चे बताओ, मेरी बात सबको समझ में आई कि नहीं आई? आंसर बेटा हो जाएगा इसका ए। और प्लीज बेटा यहाँ पे क्या कर लेना आप, यहाँ पे बाई कर लेना, पुट बाई, ठीक है। ये बता दो। Some my, my, uh, some of my friends came dash Virat at the big hotel. आ जाओ बच्चे, answer fast. Some of my friends came dash Virat at that big hotel.
ओवर, ठीक है। चलो बेटा देखो कम ओवर, एक तो कम ओवर है, एक है कम ओवर, कम ओवर, एक क्या है कम बाई, एक है कम अक्रॉस, एक है कम थ्रू। देखो बच्चे कम ओवर का मतलब होता है ना किसी समस्या से उबर जाना, इसका बेटा मतलब होता है ना टू ओवरकम, टू ओवरकम करना। ओवरकम मतलब होता है किसी समस्या से निजात पाना, उबर जाना, come over. I came over all the difficulties, I came over all the difficulties, ये होता है I came over all the difficulties, मतलब टू ओवरकम करना, ठीक है। अब बेटा जो इसका मतलब है ना वही मतलब गेट ओवर का है, वही मतलब गेट ओवर का है बच्चे, यही मतलब गेट ओवर का होता है। I have got over all the difficulties, तो ये तो आपका आंसर होगा नहीं बेटा, ये तो हटा दो, ठीक है। अगले पे आते हैं। अब देखो ये वर्ड लिखा हुआ है ना come by, come by means to obtain something, कोई चीज प्राप्त करना, टू ऑब्टेन समथिंग। मैं कहूँ यार ये तुम्हें न्यूज कहाँ से मिली, how did you come by this news. तो कम बाय मतलब बेटा होता है टू ऑब्टेन करना, कोई चीज प्राप्त करना, ठीक है ना, ठीक है बच्चे। कम अक्रॉस का मतलब है, कम अक्रॉस का मतलब है to meet somebody by chance. क्या है बच्चा, तो कहोगे to meet somebody by chance, to meet somebody by chance, किसी से अचानक मिलना। I came across my friend on the way, मैं रास्ते में अपने दोस्तों से मिला। ऐसा कहना हो to meet somebody by chance तो बोलते हैं केम, मतलब कम अक्रॉस है, सेकेंड फॉर्म हो जाएगी केम अक्रॉस, ठीक है। तो बच्चा इसका मतलब तो ये है कि इसका आंसर फिलहाल में ये हो जाएगा, क्या होगा तो आप कहोगे sir C will be the answer, ठीक है। फिर कम बाई तो समझ में आ गया, to obtain something. Come through का मतलब होता है बच्चे, कम थ्रू का मतलब होता है to get information, to get information, to get information, कोई चीज, कोई इंफॉर्मेशन पाना। इट मीन्स बेटा होता है टू गेट इंफॉर्मेशन, कोई इंफॉर्मेशन पाना, ठीक है। जैसे मैंने कहा कोई भी किसी इंफॉर्मेशन को आपने रिसीव कर लिया तो कम थ्रू हो गया। जैसे मैंने बोला कि have the results come dash. तो बच्चा मैं कहूँ इस ब्लैंक में क्या आएगा बताओ। ये तो कह रहा है ना कि क्या रिजल्ट्स आ गए हैं, मतलब जो इंफॉर्मेशन है वो हम तक आ गई है। इसका मतलब हुआ have the result come through बेटा, थ्रू आ जाएगा, सही है। क्या रिजल्ट आ गए हैं, तो ऐसी जब बात करनी होती है तो कम थ्रू होता है भाई, है ना। एक बेटा यहाँ पे आता है कम अप। कम अप क्या होता है? कम अप, कम अप का मतलब होता है टू हैपन। इसका मतलब होता है ना टू हैपन, कोई चीज घटित होना, टू हैपन कोई चीज घटित होना बेटा, कोई चीज घटित होना। कम अप का मतलब होता है कोई चीज घटित होना। तो सबको पता चल गया A C will be the answer, C answer हो जाए, ठीक है। Next, he reads the Ramayana dash, he reads the Ramayana full stop the is. अब बेटा ये लिखा हुआ है ना कि he reads the Ramayana, he reads the Ramayana, तो ये रामायणा जो वर्ड लिखा हुआ है, रामायणा के पहले जो द आया हुआ है, ये द क्या है? ये कह रहा है कि इसमें बेटा ये जो द वर्ड है ये क्या है। हालांकि इसको दी भी लोग बोलते हैं, दी भी बोलते हैं लोग, और द भी बोलते हैं। कब, कब ऐसा होता है? दी तब बोलते हैं जब इसके आगे कोई वॉवेल साउंड हो, दी इंड, दी एलिफेंट। या तब बोलते हैं जब इसके आगे कोई कॉन्सोनेंट साउंड है, द बॉय, द गर्ल, ऐसे, ठीक है। अब ये दी क्या है बेटा? ये इंडेफिनिट आर्टिकल है, एडवर्ब है, डिटर्मिनर है कि इंटेंसिफायर है? एक बार सारे बच्चे बताएंगे, आंसर फास्ट। एक बार सारे बच्चे इसका आंसर बताएंगे। ही रीड्स द रामायणा में ये जो द लिखा हुआ है ये क्या है? ये इंडेफिनिट आर्टिकल है, एडवर्ब है, डिटर्मिनर है, इंटेंसिफायर है, ठीक है। सभी को पता है बच्चे, सभी को पता है कि जो द होता है, द आर्टिकल जो होता है, ये समझते हैं इसको यहां से, द और ए एन होते हैं, दो ही तो आर्टिकल बेटा होते हैं, द और ए एन। और ये जो दोनों आर्टिकल हैं बेटा, ये जो दोनों आर्टिकल हैं ये क्या है? ये द जो है वो डेफिनेट आर्टिकल है, यस नो। द क्या है तो आप कहोगे सर द डेफिनेट आर्टिकल है, द डेफिनेट आर्टिकल है। और ए एन क्या है तो आप कहोगे ये इनडेफिनेट आर्टिकल है, ये इनडेफिनेट आर्टिकल है। क्या है बच्चे तो आप कहोगे ये इनडेफिनेट आर्टिकल है। तो आर्टिकल तो है, ये आर्टिकल तो है, लेकिन ये इनडेफिनेट नहीं है, ये इनकरेक्ट हो जाएगा। द बेटा एडवर्ब होता नहीं है। अच्छा बेटा इंटेंसिफायर पता है क्या बेटा? ये इंटेंसिफायर भी नहीं है बेटा। इंटेंसिफायर ना लाइक एडवर्ब ही होते हैं बेटा, ये एडवर्ब ही होते हैं, ये एडवर्ब ही होते हैं। जैसे मैंने कहा यहाँ पे कि He is really honest, तो बेटा रियली पता है क्या है, ये इंटेंसिफायर है, है ना। देखो ही इज रैदर ऑनेस्ट, बहुत ऑनेस्ट है बेटा, तो rather is rather honest, he is fairly honest. अरे बेटा फेयरली का यूज करते हैं पॉजिटिव के लिए, तो ये सब पता है क्या, ये सब इंटेंसिफायर होते हैं। Really, absolutely, it is absolutely right, तो ऐसे वर्ड इंटेंसिफायर होते हैं तो वो होगा नहीं। अब बेटा ये है डिटर्मिनर, क्यों है? क्योंकि आर्टिकल पहले डिटर्मिनर ही होते हैं बच्चे, आर्टिकल पहले डिटर्मिनर ही होते हैं। तो ये जो द लिखा हुआ है बेटा वो डिटर्मिनर है। अब कौन कौन से हैं देखना बेटा, जैसे किसी वर्ड के आगे नाउन है, जैसे द है ना, द डिटर्मिनर है, ए भी है, एन भी है, पहले तो आर्टिकल है, ये तो बेटा आर्टिकल है, नो डाउट आर्टिकल है, आर्टिकल तो है ही है। द ए एन में लिखो सम, बेटा सम डिटर्मिनर है, एनी डिटर्मिनर है। अब तुम कहोगे क्यों ऐसा क्यों होता होगा सर, तो बेटा ये इनके आगे नाउन ही तो आता है, जिन वर्ड्स के आगे नाउन आते हैं उन्हें डिटर्मिनर कहा जाता है। मैं बोल रहा हूँ the boy, a boy, some boys, any boys, many boys, सब के सब डिटर्मिनर हो जाते हैं। तो बच्चा इसका आंसर होगा डिटर्मिनर। क्या होगा बेटा, तो आप कहोगे determiner. Answer C will be the answer, C will be the answer. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, इसको बताओगे भाई, of the two cars which is dash better, the better, the best, best. अब ये ब्लैंक में आपको फिल करना है कि बेटर आएगा, द बेटर आएगा, द बेस्ट आएगा या बेस्ट आएगा। बेटा आंसर फास्ट, इसको समझेंगे बच्चे, इसको समझेंगे, देखेंगे एक बार। देखो जैसे मैंने एग्जांपल लिखा, he is dash than you, than you, he is dash of the two friends, of the two friends, समझते हैं इसको, ठीक है बेटा। यदि यहाँ देन लिखा हुआ है ना तो यहाँ पे कहीं ना कहीं बेटा हम कंपेरिजन करने जा रहे हैं, और ऑफ का मतलब बेटा होता है ना सिलेक्शन। बेटा शॉर्टकट तरीका है कि जब देन होगा तो जो भी कॉम्पिटिटिव डिग्री आएगी उसके पहले द नहीं आएगा। यहाँ पे हो जाएगा ही इज टॉलर, क्या होगा बेटा, तो he is taller, he is taller than you, he is richer than you, he is taller than you, he is richer than you. बिल्कुल सही है, we should not use any article before taller. Taller के पहले कोई भी आर्टिकल नहीं आएगा जी, नहीं आएगा। लेकिन ऑफ लिखा हुआ है तब बेटा ऑफ का मतलब बेटा होता है selection of the two friends, of the two teachers, of the two students, ऐसा होगा बेटा तो इसके पहले द टॉलर आना चाहिए। तो आप लिखोगे द टॉलर, क्या होगा बच्चा, तो आप कहोगे द टॉलर। तो मैं लिख देता हूँ बच्चे, जहाँ भी देन लिखा होगा बेटा, जहाँ भी देन लिखा होगा उसके पहले आप सीडी का यूज करना। सीडी का मतलब कॉम्परेटिव डिग्री, वहाँ पे द का यूज ना करना। लेकिन बेटा जहाँ भी ऑफ आएगा, जहाँ बेटा ऑफ आएगा वहाँ पे जो भी डिग्री कॉम्परेटिव आएगी उसके पहले द का यूज कर लेना, उसके पहले द का यूज कर लेना, बस। अब देखो ये ऑफ आया था बेटा, यही ऑफ वाला ना, पूरा जो ऑफ वाला है ये पहले आ गया है बच्चा, ये पहले आ गया। ऑफ द टू कार्स, क्या आया हुआ है, ऑफ द टू कार्स। इसका मतलब कि यदि दो की बात हो रही है तो कॉम्परेटिव डिग्री ही आएगी, बेस्ट तो आएगा नहीं बेटा। इसका यूज करते हैं जब दो से ज्यादा की बात होती है तो, यस नो। बेस्ट का तब यूज करते हैं जब दो कार नहीं हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, सौ हो, पचास हो, तो बेस्ट आएगा, वो तो आने वाला है नहीं। ये भी हट गया, ये भी हट गया। अब बेटा ऑफ आया हुआ है ना, ऑफ आया हुआ है ना, ऑफ, ये ऑफ के साथ बेटा, ऑफ के साथ द लगता है, आप लिखोगे द बेटर, आंसर क्या हो जाएगा, तो आप कहोगे B will be the answer. Answer क्या होगा बेटा, तो आप कहोगे B will be the answer, answer will be B. सही है, एकदम आसान था। बस ये ध्यान रखो कि ऑफ जहाँ भी आएगा वहाँ पे सीडी के पहले द आता है, ऑफ जहाँ भी आता है वहाँ पे सीडी के पहले द आता है, ठीक है भाई। Next, we dare not dash back, go back, went back, to go back, going back. तो डेयर नॉट बेटा एक मॉडल है, डेयर जो वर्ड है एक मॉडल है, समझिए बच्चे। जो डेयर वर्ड है ना ये मॉडल है बेटा, डेयर जो वर्ड है मॉडल है, हालाँकि नीड भी मॉडल होता है। एक काम करते हैं, बताते हैं।
इस पे क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में बहुत आते हैं, डेयर पे और नीड पे पेपर में तुम्हारे क्वेश्चन बहुत आते हैं बेटा, बहुत आते हैं। नीड और डेयर पे तुम्हारे पेपर में भर भर के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। इनका नाम बेटा है सेमी मॉडल। क्या नाम है बच्चे? तो इनको कहोगे सेमी मॉडल। अब ये क्या है ना कि ये हेल्पिंग वर्ब भी होती है, मेन वर्ब भी होती है। बेटा हेल्पिंग वर्ब भी होती है, मेन वर्ब भी होती है। ध्यान से मेरी बात सुनना बेटा, ये हेल्पिंग वर्ब होती है और मेन वर्ब भी होती है। यदि ये हेल्पिंग वर्ब होती हैं, यदि बेटा हेल्पिंग वर्ब होती हैं तो ये एज अ मॉडल होती हैं, और मेन वर्ब तो मेन वर्ब फिर हो जाएँगी। तो बेटा आपको पता है कि मॉडल के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, टू नहीं आता। लेकिन यदि मेन वर्ब बेटा होंगी तो इनके आगे टू प्लस वी वन आएगा। क्या आएगा बेटा? टू प्लस वी वन। एकदम आसान सा है। जैसे मैं एग्जाम्पल लिखूं यहाँ पे, मेरी बात अभी कम समझ में वहां पे आई होगी बच्चे, लेकिन अब मेरी बात सुनना। मैंने एग्जाम्पल लिखा वी डेयर, वी डेयर। अब यहाँ पे होगा डैश बैक। तो देखो बेटा ध्यान से मेरी बात सुनो, ये जो लिखा ना डेयर, ये यहाँ पे मेन वर्ब है। तुम कहो क्यों मेन वर्ब है? इसलिए मेन वर्ब है कि इसका कोई वर्ब आ नहीं रही है, ठीक है। तो ये बेटा मेन वर्ब का कार्य कर रहा है। तो यहाँ पे होगा ना we dare, we dare to go back, to go आएगा बेटा, मेन वर्ब होगा ना तो टू गो आएगा, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म देख लो, टू प्लस वी वन आना चाहिए। लेकिन ये लिखा ना डेयर नॉट, तुमको ये पता है कि नॉट के पहले कभी मेन वर्ब नहीं आता बेटा, नॉट के पहले कभी मेन वर्ब नहीं आता, हेल्पिंग वर्ब भी आती है। अरे पढ़ा है ना, डू नॉट, डज नॉट, पढ़ा ही होगा, did not, can not, could not. बेटा नॉट के पहले हेल्पिंग वर्ब आती है। यदि डेयर यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब बन गई तो मॉडल बन गई। इसके लिए बेटा अब उसके आगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, टू प्लस वी वन नहीं आता है। तो इसका मतलब हुआ कि A will be the answer, we dare not go back. क्या होगा? तो आप कहोगे we dare not go back, went नहीं आएगा बेटा, टू गो सब गलत हो जाएँगे, सब गलत हो जाएँगे, ठीक है। छोटा सा बड़ा कॉन्सेप्ट है कि नीड और डेयर जब मेन वर्ब हो तो टू प्लस वी वन, और नीड और डेयर जब हेल्पिंग वर्ब हो, मतलब नॉट के पहले आ रहा हो, नॉट के पहले हेल्पिंग वर्ब भी आती है, तो वहां पे वी वन आ जाएगा, ठीक है। जैसे भी देखो मैं एग्जाम्पल एक और देता हूं, मैं लिखूं आई, आई नीड डैश, लिखता हूं मैं यहाँ पे आई नीड नॉट डैश। अब देखो बस सिंपल सा है बच्चा, नीड लिखा हुआ है, ये नीड नॉट लिखा हुआ है, तो नॉट के पहले तो हेल्पिंग वर्ब भी आती है, तो ये हेल्पिंग वर्ब है। मैं बोलूंगा आई नीड नॉट, तो ये अब हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब है, केवल वी वन आएगा, तो आई नीड नॉट स्टडी, ठीक है, सही है, आई नीड नॉट स्टडी। लेकिन यहाँ पे नीड सिंगल है तो खुद ही मेन वर्ब है, खुद ही मेन वर्ब है, लिखो I need to study, I need to study, सही है। जैसे वहां पे नॉट है ना, तो नॉट है, डेयर पहले आया हुआ है, तो वहां पे वो हेल्पिंग वर्ब था।
नेक्स्ट, तो बेटा ये है आप सबके लिए एक बेहतरीन बैच NDA फर्स्ट 2024। ये लास्ट क्रैश कोर्स होगा बेटा, ये सबके लिए अंतिम क्रैश कोर्स होगा, ठीक है। और न्यू बैच जो अपना स्टार्ट हो रहा है, it is going to be started from 15 of Jan. तो, तो बेटा 15 जैन को अपना बैच स्टार्ट हुआ और एक 5 जैन, तो बेटा इसमें आप लोग एडमिशन ले सकते हो, ठीक है ना। आ जाओ बेटा, बताओ इसका आंसर। डिसेंट और डिसेंट पे कुछ बेटा इसके पास आपके पास कुछ ऑप्शंस हैं, आप बिल्कुल घबराइएगा नहीं। पेपर में ये बेटा वैसे ही क्वेश्चन आ चुका है आपके पेपर में, ठीक है ना। तो ऐसे क्वेश्चन बेटा आए तो आपको बिल्कुल नहीं घबराना है। इन वर्ड्स को अच्छे समझना है बच्चे, इस बेटा वर्ड्स को समझना है। डिसेंट और डिसेंट में क्या अंतर होता है। ये एक डिसेंट है D I double S E N T और एक है D E S C E N T, ये डिसेंट। तो दो ये डिसेंट हैं और इनको एक बार समझेंगे। अब बच्चे समझो, आ जाओ बेटा। अब देखो ये दो वर्ड है ना, डिसेंट और डिसेंट, ठीक है। पहले बेटा इसको समझ लेते हैं एक बार, ठीक। पहले देखो समझो इसको बात को बेटा, इसका आंसर तो होगा ए। मैं आंसर बेटा आपको बता देता हूं बेटा, मिस्टर पांडा, अरे यार मतलब पांडा बेटा तुम सवाल एक नहीं सौ पूछ सकते हो, ठीक है, लेकिन फिलहाल बेटा यहाँ पे पढ़ने के लिए आया तो पढ़ लो यार, है ना।
बेटा पढ़ लो, नहीं तो मैं अभी तुमको पढ़ने आए हो तो अच्छी बात है, है ना, पढ़ने बेटा आए हो तो बहुत अच्छी बात है, आपका स्वागत है, वेलकम है। लेकिन यदि इस इंटेंशन में आए हो कि जाएंगे थोड़ा सा एंजॉय करेंगे, कुछ बातें करेंगे, ऐसे बेटा पता है ऐसे जियो के छोटे रिचार्ज हर जगह मिल जाते हैं, तो मिलते ही रहते हैं बेटा। यदि उसमें से नहीं हो तब तो पढ़ लो, उसमें से हो तो बेटा थोड़ा ध्यान रखो, फिर तुम अब कभी नहीं आ पाओगे, मैं तुमको ब्लॉक करवा दूंगा बच्चे, है ना। आ जाओ बेटा। अब देखो ये वर्ड है ना, ये जो वर्ड लिखा हुआ बेटा डिसेंट समझते हैं बेटा, ध्यान से मेरी बात सुनना। डिसेंट ना, इसका मतलब होता है डिसएग्रीमेंट, असहमति। इसका बेटा मतलब होता है डिस डिसएग्रीमेंट। ध्यान से बच्चा सुनना, डिसएग्रीमेंट इसका होता है डिसएग्रीमेंट, असहमति कह सकते हो बच्चे, असहमति, असहमति, ठीक है, डिसएग्रीमेंट। अच्छा ये जो वर्ड है इसका, ये वर्ड है बेटा, इसका सिनोनिम क्या हो जाए, इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, सहमति। वो वर्ड बेटा हो जाएगा एसेंट। क्या होगा बच्चा, तो आप कहोगे एसेंट, स्वीकृति कहते हैं, स्वीकृति। इसको बेटा हम लोग कहते हैं स्वीकृति, सहमति, इसको बोलते हैं एग्रीमेंट। एक्सेप्टेंस भी कह सकते हो बच्चा, एक्सेप्टेंस भी कह सकते हो, ठीक है। ये तो हुआ डिसेंट, ये हुआ एसेंट, डबल एस वाला, यहाँ भी डबल एस है, यहाँ भी डबल एस, ठीक है सर, बढ़िया। आगे आते हैं बच्चे। अब देखो बच्चे, ये जो डिसेंट लिखा हुआ है, ये जो डिसेंट है इसका मतलब बेटा होता है मूविंग डाउनवर्ड्स, यानी बेटा इसका मतलब होता है मूविंग, मूविंग डाउनवर्ड्स, मूविंग डाउनवर्ड्स, ठीक है भाई। इसका मतलब क्या है, तो आप कहोगे मूविंग डाउनवर्ड्स, नीचे बेटा मतलब नीचे जाना है ना, डिसेंड करना, ठीक है। इसका एंटोनिम क्या होगा सर, तो बेटा इसका एंटोनिम होगा, इस वर्ड का एंटोनिम हो जाएगा एसेंट। इसका मतलब होता है ढलान, क्या होता है, ढलान, ढलान। ये ascent, A S C E N T, इसका मतलब बेटा होता है गोइंग अपवर्ड, गोइंग अपवर्ड कह सकते हो, गोइंग अपवर्ड, सही है, एकदम सही है। ये तो हो गया डिसेंट एसेंट, ये हो गया डिसेंट और एसेंट। ये एससी वाला है, ये एससी वाला है बेटा, D E S C E N T, A S C E N T, ascent और डिसेंट। अब बेटा इस डिसेंट का मतलब होता है सभ्य, सिविलाइज्ड, ठीक है। इसका मतलब बेटा होता है सिविलाइज्ड।
ठीक है, सिविलाइज शब्द। तो बच्चा ये ध्यान देना, इस एसेंट डिसेंट में और इस डिसेंट और एसेंट, और ये डिसेंट और एसेंट, ये डिसेंट तो बिल्कुल अलग है। अब यही क्वेश्चन आपके पेपर में आया बच्चा, यही क्वेश्चन आपके पेपर में आया, ठीक है। एक बार सारे बच्चे इसका लेंगे स्क्रीनशॉट और बेटा इसको बिल्कुल याद रखिएगा, पेपर में हमेशा आने की संभावना रहती है ऐसे वर्ड्स की। एसेंट में डिसेंट में क्या अंतर है, क्लाइमेक्स और क्लाइमेक्स, देखो बेटा एक होता है क्लाइमेटिक, एक होता है क्लाइमेक्टिक, क्लाइमेटिक, एक होता है क्लाइमेक्टिक। तो क्लाइमेटिक क्लाइमेक्टिक में क्या अंतर है, एडवाइस एडवाइस में क्या अंतर है, ऐसे वर्ड बेटा आते रहते हैं, ठीक। अब देखो इसको, अब जिस बच्चे को इतनी सी बात पता है ना, बच्चा जिस बच्चे को इतनी सी बात पता है कि ये डिसेंट का मतलब होता है असहमति, तो लिखा तो having idea different from general beliefs, इसका मतलब तो यही है having ideas different from general beliefs और ऑफिशियल पोजीशन, सही है। और ये जो डिसेंट होता है इसका मतलब होता है going downwards, means movement towards a lower place, हाँ जी सही है। इसका तो आंसर बेटा हो जाएगा ए, मतलब सब मिला के आंसर आपका ए होने वाला है, जो मैं आपको पहले ही बता दिया था। लेकिन अब ये कोई जरूरी नहीं है बेटा कि अगले पेपर में भी डिसेंट और डिसेंट आएगा, हो सकता है कि अगले पेपर में इसका एंटोनिम एसेंट आ जाए। क्या आ जाए बच्चा? एसेंट, जिसका मतलब होता है स्वीकृति, एग्रीमेंट, और डिसेंट वर्ड आपका बेटा ये एंटोनिम क्या हो जाएगा? Ascent, A C E N T, ascent मतलब होता है गोइंग अपवर्ड, ठीक है। तो हो सकता है कि अगले पेपर में ये वर्ड आ जाए, तो इसलिए कंफ्यूजिंग वाले वर्ड्स ये इनको बेटा पढ़ना इनको बहुत जरूरी होता है। नेक्स्ट आंसर फास्ट।
आ जाओ बच्चे, ए अडॉप्ट आना चाहिए बेटा। देखो बेटा, बट इस अडॉप्ट का मतलब होता है ना किसी को ढालना, है ना। इस अडॉप्ट का मतलब बेटा होता है ढालना, ठीक है, टू माउल्ड। मैंने बोला कि she adopted herself, she adopted herself to the new city, ठीक है। इसका मतलब बेटा होता है ना ढालना, है ना, टू माउल्ड करना, टू माउल्ड, एडजस्ट करना बच्चा, एडजस्ट करना, खुद को एडजस्ट करना, इस एडॉप्ट का मतलब है। ये जो एडॉप्ट है बच्चा, ये जो एडॉप्ट है, इस इट मीन्स होता है गोद लेना। अरे क्या होता है बच्चा, तो आप कहोगे गोद लेना, ठीक है, गोद लेना। किसी भी बिलीफ को, किसी भी स्टेटमेंट को एक्सेप्ट भी करना भी होता है, मान लेना। इसका बेटा मतलब होता है मान लेना, इसका मतलब होता है मान लेना, ये भी इसका मतलब होता है मान लेना, ठीक है। इसका मतलब होता है ढालना, है ना। अब ये जो एडेप्ट है ना, इसका मतलब बेटा होता है कुशल। ये जो एडेप्ट है इसका मतलब होता है कुशल। क्या होता है बच्चा? कुशल। कह सकते हो स्किलफुल कह लो, है ना, स्किलफुल कह लो बेटा, या कह दो डेक्स्ट्रस। क्या कह सकते हो बेटा? डेक्स्ट्रस। अच्छा हुआ डेक्स्ट्रस, ये डेक्स्ट्रस, स्किलफुल हो गया, डेक्स्ट्रस हो गया, ठीक है। तो ये तो इसके मतलब है बेटा एडेप्ट के कुशल। एडॉप्टेशन जो है ना, इसी एडॉप्ट का नाउन है बेटा। ये जो एडॉप्ट है ये वर्ब होती है, और ये जो एडॉप्टेशन है ये नाउन होता है। इट मीन्स होता है अनुकूलन। अरे क्या होता है बच्चे? अनुकूलन। क्या होता है मेरे भाई? अनुकूलन। इसका मतलब क्या होता है बेटा? अनुकूलन। इसका मतलब तो अनुकूलन है, इसका मतलब अनुकूल बनाना है, इसका मतलब गोद लेना है, इसका मतलब है कुशल, स्किल्ड, डेक्स्ट्रस। तो भाई आंसर क्या हो जाएगा सर जी? तो बेटा आंसर हो जाएगा C. C will be the answer. Answer क्या होगा बेटा? तो आप कहोगे C. He is very adept at dealing with media. वो मीडिया के साथ डील करने में बहुत एडेप्ट है, स्किल्ड है, ठीक है। तो बेटा आंसर हो जाएगा डी, है ना। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आपको मेरी बात समझ में बिल्कुल आई होगी।
बताओ इसका आंसर, बताओ मेरे भाई इसका आंसर जल्दी बताएंगे बेटा। Each of a three topics has its dash to the story. क्या शानदार क्वेश्चन है, बताएंगे इस ब्लैंक में क्या आना चाहिए। Complement, complement, climax, complaint. Comment fast. आ जाओ मेरे भाई, इसको देखते हैं। ये कॉम्प्लीमेंट, ये जो कॉम्प्लीमेंट है ये एडजेक्टिव है, कॉम्प्लीमेंट है ना। हालांकि बेटा वर्ब, ये वर्ब है बेटा, ये वर्ब है, ये जो वर्ड है ना बेटा, ये वर्ब है बेटा, एडजेक्टिव नहीं है बेटा, ये वर्ब कहना है इसको। इसका मतलब होता है तारीफ करना। क्या होता है बेटा, तो आप कहोगे इसका मतलब होता है तारीफ करना, किसी की प्रेज करना, प्रशंसा करना, टू प्रीच, ठीक है, टू प्रीच, किसी की प्रशंसा करना। कह सकते हो to accolade, to accolade, to admire, to admire, compliment करना, ठीक है। ये कॉम्प्लीमेंट बेटा, ये कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, तो इसका मतलब बेटा ये नाउन है वैसे, इसका मतलब होता है पूरक। पूरक क्या होता है बेटा, पूरक। इस वर्ड का मतलब होता है पूरक, ठीक है। जो बेटा समथिंग कह सकते हो, something that's, something that complete, something that completes perfection, ऐसा कोई जो एकदम परफेक्ट कर दे, परफेक्शन लाए। आपने मैथ्स में पढ़ा होगा ना कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, बेटा आपने पढ़ा होगा कि एक एंगल बेटा मान लो एक एंगल जो है वो 50 है, 50 है, तो अगला एंगल क्या होगा बेटा, दोनों कॉम्प्लीमेंट्री है, तो 50 प्लस एक्स इक्वल टू 90, तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होता है, 90 होता है उनका सम। तो फिर एक यदि 50 है तो एक्स क्या है बेटा, उसका कॉम्प्लीमेंट है, तो उसे कंप्लीट कर देगा, 90 कर देगा, हाँ कि ना। तो ये जो बेटा होता है कॉम्प्लीमेंट, इसका मतलब होता है something that, something that completes perfection, something that brings out perfection, something that completes, लिखो या लिखो और ब्रिंग्स आउट, और ब्रिंग्स आउट।
ठीक है। अब बेटा ये जो क्लाइमैक्स लिखा हुआ है ना बेटा, ये जो क्लाइमैक्स वर्ड लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है एक्साइटिंग। इसका मतलब बेटा होता है एक्साइटिंग। क्या होता है बच्चा? एक्साइटिंग, थ्रिलिंग। क्या कह सकते हो? थ्रिलिंग। सुना होगा ना क्लाइमेक्टिक सीन, ठीक है बेटा, वही क्लाइमैक्स होता है, ठीक है। तो ये तो अलग वर्ड हो गया भाई, क्लाइमैक्स तो कोई मतलब ही नहीं है। अब क्या जो उसके तीनों जो टॉपिक्स हैं, each of her three topics, उसके जो तीन टॉपिक्स हैं उनमें से प्रत्येक has its dash to the story, मतलब जो उसमें से तीन जो टॉपिक्स हैं उनमें से प्रत्येक क्या है बेटा, उसके स्टोरी को कंप्लीट करने वाला है। वही मीनिंग आएगा। तारीफ करने का मतलब है क्या? नहीं जी, कॉम्प्लीमेंट तो होगा ही नहीं, क्योंकि उसका मतलब होता है प्रेज करना, अकोलेट करना, एडमायर करना, वो तो होना ही नहीं है। तो क्या होगा? क्लाइमेक्स होगा। अरे क्लाइमेक्स की बात का, और ये बेटा ये भी गया और ये भी गया। फिर कंप्लेंट मतलब होता है, ये नाउन होता है, इसका मतलब होता है शिकायत। क्या होता है बच्चा? शिकायत। ये शिकायत वाली बात तो यहाँ पे रही नहीं, शिकायत की बात तो होने वाली नहीं है, तो ये तो वैसे भी नहीं आएगा। तो आंसर क्या होगा? तो आप कहोगे सर आंसर हो जाएगा B, B will be the answer. Answer बेटा क्या हो जाएगा? बी। कुछ बच्चों ने इसका आंसर बिल्कुल सही बताया, जैसे कि अंजलि ने बताया। अंजलि, ये अंजलि तुम ये बता रही हो बेटा? नहीं, क्या इनका नाम है भाई? डकू। जब नाम रखे हो यार, डाकू गब्बर, बहुत अच्छी बात है बेटा, बहुत गजब का नाम है तुम्हारा बेटा, बहुत बढ़िया नाम है, इतना शानदार नाम तुम्हारे घर वालों ने रखा है तुम्हारा, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है तुम्हारे जीवन में। बहुत आगे जाओगे बेटा, तरक्की करोगे तुम, है ना। आ जाओ बेटा, सारे बच्चे इसका आंसर करेंगे जल्दी से। हाँ डाकू गब्बर, खुश रहो बेटा, बहुत बहुत खुश रहो तुमको यार डाकू गब्बर कहूँ मैं या ना कहूँ ये बताओ तुम बेटा। अब अगली क्लास में आना तो ये जो लिखा है ना तुमने, इसको हटा देना बच्चे, ठीक है, नहीं तो तुमको मैं ब्लॉक करवा दूंगा, है ना। बेटा ये एडवाइज और एडवाइस में क्या अंतर है, कौन बच्चा बताएगा? एडवाइज और एडवाइस, एडवाइज और एडवाइस में क्या अंतर है भाई? अच्छा, एडवाइस जो एडवाइस जो वर्ब है, ये एडवाइस है, ये वर्ब है और एडवाइस एक नाउन है। यस नो? एडवाइस का मतलब है सलाह देना, क्योंकि वर्ब है तो इसमें एक्शन तो आएगा जी, सलाह देना। और जो एडवाइस है इसका मतलब होता है सलाह, यही तो है। एडवाइस का मतलब होता है सलाह देना और एडवाइस का मतलब होता है सलाह, ठीक है। अब आते हैं बेटा, देखो ये ऑलरेडी ना ये वर्ब यहाँ पे आ चुकी है बेटा, ये वर्ब यहाँ पे आ चुकी है। गिव एक गिव वर्ब होती है ना, गिव वर्ब, तो गिव वर्ब का हमें ऑब्जेक्ट चाहिए बेटा। ऑफिसर कैन गिव व्हाट? सलाह, व्हाट? सलाह। तो जो भी वर्ड आएगा ऑब्जेक्ट के प्लेस पे आएगा, ठीक है। नहीं सलाह आएगा, सलाह देना नहीं आएगा बेटा, एक वर्ब आया हुआ है तो ये वर्ब तो होगा ही नहीं, तो ये वर्ब तो हटा दो, ये तो बेटा वर्ब होने वाला नहीं है, वर्ब तो आने ही वाला नहीं है बेटा। इसका ये वर्ब है तो इसका ऐसे यूज होता है ना, ही एडवाइज्ड मी, लगा दो इसमें ही एडवाइज्ड मी, वो वर्ब हो गया, ये सही है बच्चा, ये बिल्कुल सही है। तो ये जो वर्ड है ये वाला एडवाइज वाला, वो कभी नाउन नहीं बन सकता बेटा, वो कभी नाउन नहीं बन सकता, एकदम गलत है, नाउन नहीं बन सकता सर, ठीक है। अब अगली बात आते हैं बेटा, तो एडवाइस तो नहीं रहा, अब क्या ये मेनी एडवाइसेस होगा ये एन एडवाइस? देखो ये एडवाइस ना एक अनकाउंटेबल नाउन है बेटा, एडवाइस जो है नाउन तो है लेकिन ये एक अनकाउंटेबल नाउन है बेटा, अनकाउंटेबल नाउन है। एडवाइस हुआ, इंफॉर्मेशन हुआ, ये एडवाइस एक ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन है, भाववाचक संज्ञा है। सारे जो ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं वो अनकाउंटेबल होते हैं, बचपन से पढ़ा होगा और तुम सभी को ये बात पता भी होगी बच्चे, हाँ कि ना। तो एडवाइस एक अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक है सर। बेटा अनकाउंटेबल नाउन के पहले कभी भी ए एन नहीं आता और कोई ऐसा वर्ड नहीं आता जो नंबर की बात करे, मतलब बेटा मेनी भी नहीं आता, मेनी भी नहीं आता। ये जो वर्ड हैं बच्चा इनके आगे ये आते ही नहीं है। ये एडवाइस एक अनकाउंटेबल नाउन है, वहां पे ना ए आएगा ना एन आएगा ना मेनी आएगा। तो बेटा ये एन एडवाइस का मतलब पता है क्या हो जाएगा, वन एडवाइस हो जाएगा। वन का मतलब नंबर, अब कभी भी अनकाउंटेबल में नंबर नहीं होता है, ये हटा दो बेटा, ये हट जाएगा। जैसे आप नहीं बोलते हो ना कि अ वाटर, वाटर बोलते हो क्या? नहीं बोलता होंगे बेटा, बिल्कुल नहीं बोलते होंगे, हट जाता है वाटर, ठीक है। तो कभी भी अनकाउंटेबल नाउन के साथ कभी भी आर्टिकल ए एन नहीं आता बच्चा। अच्छा, अब अनकाउंटेबल नाउन में वैसे में एस नहीं लगता बेटा, एडवाइसेज होगा ही नहीं और मेनी भी नहीं आ सकता। तो बेटा अनकाउंटेबल नाउन में कभी एस मत लगाना। क्या तुमने बोला है वाटर का वाटर्स, फर्नीचर का फर्नीचर्स? नहीं होता बच्चा, बिल्कुल नहीं होता, फर्नीचर्स नहीं होता, वाटर्स नहीं होता। किसी भी अनकाउंटेबल में कभी एस या एस लगा के उसका प्लूरल नहीं बना सकते। यस नो?
इतनी बातें हमें पता होंगी तो हम अपने आंसर पे पहुंच पाएंगे, ठीक है, है ना। आ जाओ बेटा, तो देखो इसका आंसर बेटा क्या हो जाएगा, सम, सम, सम एडवाइस। अच्छा ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सम का यूज, सम का यूज बेटा हम जब यूज करते हैं सम को, तो ये काउंटेबल नाउन के साथ भी होता है। इसमें बोला some boys, some girl, some boys, some teachers, some girls, तो ये काउंटेबल नाउन के साथ भी आता है बेटा, और सम का यूज अनकाउंटेबल नाउन के साथ भी किया जाता है। तुम बोलो some advice, some water, some knowledge, yes no, तो सम का यूज सबके लिए करते हैं, इसलिए आंसर विल बी बी। क्या होगा? तो आप कहोगे बेटा B will be the answer. अब ये वर्ड है बेटा इमिनेंट और इमिनेंट, सारे बच्चे एक बार बताएंगे इसका आंसर, बहुत अच्छे से इसको रीड करना और मैं उम्मीद करूंगा कि इसका आंसर तुम लोग सही बताओगे। तो क्वेश्चन है इमिनेंट और एक है बेटा इमिनेंट, सारे बच्चे एक बार इसका आंसर करेंगे और इसको बहुत अच्छे से रीड करिएगा, ठीक है, क्योंकि बच्चे अब आपका पेपर का जो पैटर्न है थोड़ा सा चेंज हुआ है। मैं उम्मीद करता हूं कि इस बार भी आपके पेपर में कंफ्यूजिंग वर्ड्स के सवाल आएंगे और यदि आएंगे तो आपको पहले से बेटा लर्न करके जाना है, ठीक है। जैसे अभी हमने बात करी थी डिसेंट, डिसेंट, डिसेंट की, ठीक है, एक एग्रीमेंट वाला, एक डिसएग्रीमेंट वाला, उसका एंटोनिम हो गया था। तो वैसे ही बेटा इन वर्ड्स को हमें समझना पड़ेगा, है ना। एक बार सारे बच्चे जरा जल्दी से बताएंगे, चलो रीड कर लो बेटा अच्छे से और इसका आंसर बताओ। बेटा बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा कि आप कोई बच्चा देखे ही नहीं मैं आंसर बता दूं, सी होगा, बी होगा, ए होगा, डी होगा, नहीं। आप बेटा एक बार पढ़ो, इसको रीड करो, इसका आंसर दो, फिर मैं आपको डिस्कस करूं। देखो बच्चे, इसका बेटा आंसर तो आपको मिल गया, इसका आंसर बेटा होगा A, A will be the answer. अब ए क्यों होगा बेटा समझना, ये जो इमिनेंट है ना, ये इमिनेंट, इसका मतलब होता है प्रख्यात, प्रख्यात, प्रसिद्ध, ठीक है, इसका मतलब होता है प्रख्यात, प्रसिद्ध, इमिनेंट। अच्छा ये जो बेटा ये वाला इमिनेंट है, इसका मतलब होता है ना कि कोई निकट हो, आसन्न भी कहते हैं, आसन्न, बिल्कुल निकट हो, क्या बेटा निकट, तो इसका बेटा मतलब होता है ना निकट।
है ना, आसन्न कह लो या बिल्कुल निकट कह लो, एडजेसेंट कह लो। इट मीन्स होता है नियर, निकट, पास। इसका मतलब मतलब होता है फेमस, फेमस, ठीक है, सिंपल सा है। तो बच्चे ये लिखा ना हमने, imminent means important and famous. तो इमिनेंट है बेटा, इसका मतलब क्या होता है, कोई ऐसा इंसान जो बहुत इंपॉर्टेंट हो और फेमस हो, प्रख्यात हो, प्रसिद्ध हो, ठीक है, एकदम सही जा रहा है, एकदम सही जा रहा है। अच्छा ये कह रहा है कि an imminent means something about to happen, और ये जो बेटा इमिनेंट होता है इसका मतलब क्या होता है, समथिंग अबाउट टू हैपन, कि कोई चीज ऐसी घटना जो अभी होने वाली है, वही नियर, बिल्कुल जो होने वाला है, जो निकट हो बेटा, आसन्न हो। हाँ जी ये भी तो सही है। तो बेटा हमें तो लग रहा है कि ये सही है और ये आंसर भी है, देख सकते हो। अब बेटा इसको पढ़ो, इमिनेंट का मतलब कह रहा है कि समथिंग अनप्लेजेंट, अरे होता ही नहीं है, ये कभी संभव ही नहीं है, हाँ कि ना बेटा। इमिनेंट का मतलब होता है कि इंपॉर्टेंट, फेमस तो, तो होने ही वाला ही नहीं है, इसको तो देखो ही मत। अब ये जो इमिनेंट है इंपॉर्टेंट, हाँ जी ये तो ठीक दिया हुआ है, लेकिन इस इमिनेंट का मतलब दिया बेटा कि इनहेरेंट और एग्जिस्टिंग विद इन, ये तो संभव ही नहीं है, ये भी हट गया। इमिनेंट मीन्स इन, ये, ये बेटा इसका मतलब ये दे दिया पहले, ये, ये इसका मतलब होता ही नहीं है, ये वैसे भी गलत है। तो सब मिला जुला के A will be the answer. Answer क्या होगा बच्चा, तो आप कहोगे ए, सही है। आ जाओ बेटा, नाउ आंसर फास्ट। अब बच्चे ध्यान से देखना है इसको, ठीक है ना। स्टेट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, अभी मैंने बात किया था बेटा कि जब भी कभी नाउन हो और एक ऑफ यहाँ पे हो फिर एक और नाउन यहाँ पे आ रहा हो, तो ऑफन इस नाउन के पहले हम लोग द का यूज करते हैं। अच्छा ये जो नाउन है इसके पहले हम लोग द का यूज कर लिया करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था द कैपिटल ऑफ यूपी, कैपिटल भी नाउन है, यूपी भी नाउन है। The charger of my phone, चार्जर भी नाउन है, फोन भी नाउन है, द आएगा बेटा, क्योंकि ये जो होता है ना ऑफ के बाद जो बेटा ये नाउन है ना, ये इसको डिफाइन कर देता है, इसको डिफाइन करता है बेटा, इसको डिफाइन कर देता है, ये रूल में कन्वर्ट हो जाता है। फिर देखो कह रहा है ना कि स्टेट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, अरे कहाँ की गवर्नमेंट, पंजाब की गवर्नमेंट। तो बच्चा ध्यान से देखोगे तो ये भी नाउन है, यस या नो, और जो स्टेट गवर्नमेंट है बेटा ये भी नाउन है। जब भी नाउन और नाउन आएँगे तो पता है ये जो ऑफ और नाउन है ना बेटा, इसको डिफाइन कर रहा है, इसको डिफाइन कर रहा है कि which government, the government of Punjab. तो बच्चा इसलिए डेफिनेट है तो द आ जाएगा, C will be the answer, ठीक है, C will be the answer. क्या होगा बेटा, तो आप कहोगे सी आंसर हो जाएगा, आसान है। नेक्स्ट बताओ बच्चा, बेटा एक एग्जांपल मैं और लिख रहा हूं, I saw him to sing a song. Now see बेटा, जहाँ भी कभी ना सी वर्ड आ जाना, सी मतलब देखना होता है बच्चा, और हियर मतलब होता है सुनना, हियर मतलब सुनना होता है, ठीक है। ये वर्ड कहीं पे आ रहे हो बेटा, ये वर्ड कहीं पे आ रहे हो, इनके साथ बेटा कभी टू प्लस वी वन का यूज मत करना, इनके पास बेटा इनके साथ कभी टू प्लस वी वन का यूज मत करना, कभी ना करना बेटा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। आप इनके साथ या तो आईएनजी का यूज करना, आईएनजी का यूज करना, या केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करना, जिसको हम लोग कहते हैं बेयर इन्फिनेटिव। वर्ब की बेटा केवल फर्स्ट फॉर्म आएगी। ध्यान से बेटा इसको समझ लो, इसको लिख लो बेटा कि जब भी कभी आएगा कि मैंने उसको गाते हुए देखा, मैंने उसको गाते हुए देखा, तो भाई ये जो सॉ वर्ब है ना, मैंने उसको बेटा गाते हुए देखा, उसका एक्शन चल रहा था, ये टू सिंग नहीं होता है बेटा, गलत हो जाएगा। या तो लिखोगे I see, I saw him singing, क्या होगा बेटा, I saw him singing, क्या होगा बेटा, I saw him singing song, ये आएगा। या तो आएगा I saw, I saw him sing a song, बिना टू का लिख दो, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन टू सिंग नहीं आएगा बेटा, टू सिंग बिल्कुल नहीं आएगा बच्चा, बहुत ही आसान है, देख सकते हो ना। ही हर्ड हिम, उसने उसको सुना, ही हर्ड हिम, उसने उसको सुना, to grouse about his assist, बेटा इसका मतलब होता है ना कि भुनभुनाना, है ना, तो कह रहा है कि हर्ड आया हुआ है, हमें इतनी सी बात पता है कि ये आएगा तो आगे आईएनजी आएगी या वी वन आएगा, तो कुछ सोचा ही मत, ये तो वैसे भी गलत, सेकंड फॉर्म तो वैसे भी नहीं आती है, टू तो होगा ही नहीं, टू ग्रम्बल होगा ही नहीं बेटा, तो हो जाएगा ग्राउजिंग। इसका मतलब ग्रम्बल करना होता है, ठीक है ना, भुनभुनाना, ठीक है। ये जिसको पता है ना कि हर्ड और सी के साथ हमेशा आईएनजी आती है, वो बहुत इजीली इसको सॉल्व कर लेता है। मैं टाइम कुछ कम है तो मैं चाहूंगा कि ठीक से हम लोग अच्छा खासा कवर कर ले जाए। बेटा आंसर फास्ट नाउ सी बेटा, Veer is good dash mathematics, ठीक है ना, Veer is good dash mathematics. अभी किसी का रिप्लाई नहीं आया बेटा, तो रिप्लाई भाई करिया करो बेटा, ये बहुत आसान भी हुए, वैसे बहुत ही आसान है, पेपर में आता रहता है। अच्छा, जब भी कोई इंसान किसी विषय में गुड हो या बैड हो, अगेन सुनो बेटा, जब भी कोई इंसान, जब भी कोई लड़का किसी सब्जेक्ट में गुड है या बैड हो, तो वहां पे एट आता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एट। अब पता है क्यों ऐसा होता है? क्योंकि बेटा एट जो है ना, यदि किसी मैथ में वो यदि गुड है तो इस बेटा मैथ को उसने लिया होगा टारगेट पे, बेटा किस पे लिया होगा, टारगेट पे लिया होगा। भाई किसी फील्ड में कोई अच्छा है तो इसका मतलब यही है बेटा उसने लिया उसको टारगेट पे। बच्चा जहां भी टारगेट की बात होती है वहां पे एट आता है। जैसे बेटा मैंने बोला you should look at the board, आप बेटा बोर्ड पे देखिए तो लुक एट होता है। They laugh at me, they laughed at me, तो लॉफ एट होता है। किसी के ऊपर बेटा कोई हंस रहा है तो टारगेट पे लिया है, तो लॉफ एट, लुक एट, है ना, कि जहां बेटा वर्ड आ जाएंगे एम एट, किसी को निशाना बेटा लगाना तो एम एट क्या हो जाएगा, तो एम एट। तो ये बेटा ध्यान देना, look at, laugh at, aim at, good at maths, good at English, इसके बेटा टारगेट की जहां बात होती है वहां पे एट का यूज करते हैं, ठीक है। जहां भी किसी चीज को हम लेते हैं टारगेट पे, वहां पे हम लोग एट का यूज करते हैं। बिल्कुल आसान है सर, बहुत ही बढ़िया बेटा। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, इसको बताएंगे सब लोग। बताओ बच्चे इसका answer. Bread is usually made dash wheat, और एक एग्जांपल और लिखता हूं बेटा मैं यहाँ पे, केयर्स, are made dash plastics. A answer आ रहा है ए। सुनो बच्चे, ये मेड के साथ ना बच्चा, मेड के साथ थोड़ा ध्यान देना है, मेड के साथ। रूल पहले समझ लो कि मेड के साथ ऑफ भी आता है बेटा और मेड के साथ फ्रॉम भी आता है, मेड के साथ ऑफ भी आता है और मेड के साथ फ्रॉम भी आता है, ठीक है बेटा। ऑफ कब आता है? तो बच्चे ध्यान से मेरी बात सुनना, ऑफ का, मेड ऑफ का यूज तब करते हैं जहां पे फिजिकल चेंज हो। क्या हो भाई? तो आप कहोगे सर जहां पे फिजिकल चेंज होता है वहां पे ऑफ आता है। क्या आता है मेरे भाई? ऑफ आता है। लेकिन फ्रॉम कब आता है? जहां बेटा केमिकल चेंज हो। क्या हो मेरे भाई? तो आप कहोगे केमिकल चेंज हो सर। क्या है बेटा? केमिकल चेंज। तो जहां पे केमिकल चेंज होता है, आपको ही पता है ना कि फिजिकल चेंज में चीजें रिवर्सिबल होती हैं। फिजिकल चेंज में बेटा, फिजिकल चेंज में कोई भी रिवर्स हो जाता है वो रिवर्सिबल होता है। लेकिन जहां बात होती है केमिकल चेंज की, वहां पे चीजें इरिवर्सिबल होती हैं। अरे हाँ कि ना, जहां भी केमिकल चेंज की बात होती है वहां पे चीजें इरिवर्सिबल होती हैं, यही तो होता है, हाँ कि ना। तो वो होता है मेड फ्रॉम। आ जाओ बेटा, अब देखो ये कह रहा है कि जो चेयर्स हैं वो प्लास्टिक से बनी हुई हैं। जो चेयर्स हैं बेटा वो प्लास्टिक की बनती हैं। तो हमें पता है कि यदि प्लास्टिक से चेयर बन रहा है बेटा तो इसका मतलब कि ये चेयर से भी प्लास्टिक बन जाता है। अरे यस नो होता है बेटा, चीजें रिवर्स हो जाती हैं, पता होगा आपको। तो इसका मतलब रिवर्सिबल की बात यहाँ पे हो रही है, तो क्या होना चाहिए बेटा, क्या होना चाहिए? ऑफ आना चाहिए। अरे क्या आएगा मेरे बच्चे? तो आप कहोगे ऑफ, ऑफ आएगा सर। क्या आएगा बेटा? ऑफ, नहीं ऑफ आएगा। रिवर्सिबल ही फिजिकल चेंज है। लेकिन ये कह रहा है कि यदि ब्रेड व्हीट से बनता है, ब्रेड बेटा व्हीट से बनता है, तो क्या ब्रेड से व्हीट बन जाएगा क्या? कभी नहीं बेटा, इससे ये कभी नहीं बनेगा, कभी नहीं बनेगा। ये तो रिवर्सिबल है, इरिवर्सिबल बेटा। ये चीजें क्या होती है? ऑफ वाली फिजिकल चेंज रिवर्स हो जाती है, रिवर्सिबल है। और ये क्या होती है? रिवर्सिबल। बेटा ये जो है वो इरिवर्सिबल है। क्या है वो? इरिवर्सिबल है। यानी व्हीट से ब्रेड बना तो ब्रेड से व्हीट नहीं बनेगा। अरे हाँ जी सही तो है, तो B will be the answer, B answer हो जाएगा, सही है। Now see, the reward was not commensurate dash work done by us. बताओगे बेटा, ये बेटा एक ये जो वर्ड है ना, ये एक वर्ब है, वर्ब ही होती है कमेंसुरेट, ठीक है ना।
तो बेटा इसका मतलब बेटा ये बेटा एक काम करना बेटा, ये वर्ब नहीं है बेटा, ये एडजेक्टिव काम करता है, ये एडजेक्टिव है, सॉरी बेटा ये एडजेक्टिव होता है, वर्ब नहीं होता है। तो पता है बेटा इसका मतलब होता है ना इक्विवेलेंट, कोई चीज बराबर का होना, इक्विवेलेंट होना, इक्वल होना, कैसे तो इक्वल होना, इक्विवेलेंट होना। तो कह रहा है कि जो रिवार्ड है ना वो वाज नॉट कॉमेंसुरेट बेटा, मतलब वो इतना इक्विवेलेंट नहीं है, बराबरी का नहीं है। Dash work done by us, मतलब जितना हम लोग वर्क किए, जितना हम लोगों ने वर्क किया उसके बराबर में नहीं है, ये कह रहा है जितना हम लोगों ने वर्क किया उसके बराबर में ये जो रिवार्ड है उस तरह का नहीं है, मैंने हम लोग को रिवार्ड थोड़ा सा और अच्छा मिलना चाहिए था, ये कह रहा है बेटा। बच्चा इसके लिए हमेशा विद आता है, सारे बच्चे लिख लेंगे बेटा ये फिक्स्ड है बेटा, इसका नाम है फिक्स्ड प्रीपोजिशन। क्या नाम है बेटा? फिक्स्ड प्रीपोजिशन। इसके लिए हमेशा और हमेशा विद आता है, जब भी इसका यूज करोगे बेटा वहां पे हमेशा विद आएगा, ठीक। तो C will be the answer, C answer हो जाएगा। हाँ जी बेटा आप कुछ इडियम की बात करते हैं, आपका रिप्लाई मैं थोड़ा सा क्विक लूंगा, सारे बच्चे रिप्लाई करेंगे थोड़ा सा, ठीक है। बताइए, break a leg, bad luck, good luck, win the contest, run fast. सारे बच्चे एकदम क्विकली आंसर करेंगे जल्दी जल्दी बेटा, ठीक है, ताकि मैं जैसे बेटा और भी कुछ क्वेश्चन हम डिस्कस कर ले आज की क्लास में अपनी। हिमांशी सी, अरे तुम नंबर लिख दिया करो यहाँ पे कि सर 26 का सी होगा, 27 का ये होगा, बेटा नंबर लिखेंगे तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा, है ना, मैं समझ जाऊंगा आप किसका आंसर कर रहे हैं। अरे बेटा कहाँ से आ जाते हैं, मतलब तुम मुझसे ये पूछ, ये तुम पूछोगे मर्की का सिनोनिम क्या होता है सर? बेटा ऑफिशियल क्या नाम है तुम्हारा, टिंकू। यदि बेटा तुम्हारा इंटेंशन पढ़ाई करना है, ठीक है ना, तो बढ़िया से पढ़ लो, नहीं तो बेटा मैं तुमको अभी ब्लॉक करवाऊंगा, ठीक है ना। ये छोटे छोटे सवाल पूछोगे, हाँ, मर्की का सिनोनिम क्या होता है? ब्रेक अ लक, बेटा ये तो बताओ, ब्रेक ए लेग का मतलब होता है बैड लक कि with the with contest, run fast good luck, win the contest की बैड लक। बेटा ब्रेक अ लेग तब हम यूज करते हैं जब कहाँ पे कोई भी, कहीं पे भी कोई कुछ ऐसा, आ, मतलब कहीं मानो कोई स्टेज पे जा रहा हो कुछ करने, मैंने कहा भाई गुड लक, मतलब ब्रेक अ लेग। जब भी कोई कुछ चीज परफॉर्म करने जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं ऐसे कि गुड लक, तो वहां पे एक इडियम यूज करते हैं ब्रेक अ लेग। तो आसान है, बहुत ही आसान है, B will be the answer. क्या होगा बेटा? बी।
बताएंगे इसका। Sit on the fence, sit on the fence, answer fast बेटा, बताओ जल्दी से, देखता हूं कितने बचे इसका आंसर बता रहे हैं। नंबर लिख दिया करो भाई, नंबर लिखा करो, 27 का बी, 27 का ए, 27 का डी, जो भी है नंबर लिखोगे तो मुझे पता चल जाएगा, ठीक है ना, कि तुम किसका आंसर कर रहे हो। कुछ लोग अभी 26 का आंसर कर रहे होंगे, है ना। चलिए अभी का आ गया बी, ट्रेडर सी, अभी का बी और ट्रेडर का सी, और अभी का बी और ट्रेडर का सी, और बताएंगे और जल्दी बताएंगे सारे बच्चे भाई। ऑफिशियल पिंकू का डी, तुषार, तुषार बेटा अभी तुमको मैं बत-, बेटा ब्लॉक करवाता हूँ, टेंशन ना लो। सी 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 आ जाओ। तो बच्चा सिट ऑन द फेंस का मतलब होता है कि हमें ये निर्णय न कर पाना कि भाई ये सही है ये गलत है, ये सही है ये गलत है। जब हम इस सिचुएशन में होते हैं तो वी आर अनेबल टू मेक, टू मेक अ डिसीजन, तो हम एक डिसीजन लेने में असमर्थ होते हैं। उसी बेटा कन-, बेटा हम उसी सिचुएशन को बोलते हैं सिट ऑन द फेंस। बेटा उसी सिचुएशन को हम लोग बोलते हैं सिट ऑन द फेंस। तो इसका आंसर हो जाएगा D, to delay making decision. Answer बेटा क्या हो जाएगा D, to sit on the fence का मतलब हुआ कि टू डिले मेकिंग डिसीजन, ये पता न कर पाना कि ये गलत है ये सही है ये गलत है ये सही है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे, to set Thames on fire, to set Thames on fire. बेटा ट्रेडर बॉय अभी इसके बाद और क्वेश्चन मिलने वाले तुम्हारे सामने, ठीक है ना। बेटा ये सॉल्व कर लो इडियम्स, अभी मैंने क्लास बेटा ली है SPOTTING THE ERROR की, बहुत डिस्कस किया हूं अभी, ठीक है। बेटा अभी तुम लाइव नहीं थे तो इस क्लास को बाद में तुम देख लेना बच्चे, तुमको बहुत फायदा मिलेगा, ठीक है। तो तुम्हारे पेपर में जिस टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं बेटा मैं उन्हीं क्वेश्चन को ज्यादा डिस्कस करता हूँ। और अभी तुम बेटा अभी देखो इडियम्स जैसे ही एंड होगा SPOTTING THE ERROR या फिल इन द ब्लैंक्स ही आने वाला है, ठीक है ना। मतलब सब मिला के ग्रामर की ही बात करने वाले हैं। बताओ बेटा, to set Thames on fire, बट इसका मतलब होता है टू अचीव समथिंग इम्पॉसिबल। तो आंसर क्या होगा, तो आप कहोगे ए। क्या कहोगे बेटा, A. A will be the answer, answer will be A बेटा।
मेरे भाई इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो आप कहोगे A, A will be the answer. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। When it comes to using technology, C is completed at sea. तो आपको बताना है एट सी का, एट सी का मतलब बी, बी हो जाएगा। सही है, आपने बेटा आंसर भी देख लिया। बेटा एट सी का मतलब होता है कंफ्यूज्ड, है ना। अभी जरा कोई बच्चे बताना इसका मतलब बताना, कंप्लीट सी का मतलब बताओ। इसका आंसर तुमने देख लिया बेटा, इसका आंसर बताइए तो कंप्लीट सी बताइए, कंप्लीट सी का मतलब बताइए, कंप्लीट सी का मतलब बताओ बेटा। बेटा लाइट गई थी और लाइट आ भी गई है, तो आप बिल्कुल सही है, आप बिल्कुल देख सक, मुझे देख पा रहे हो, मुझे सुन पा रहे हो। कंप्लीट सी का मतलब बताइए, ये सर्च नहीं करना, ठीक है ना, जल्दी बता दो भाई। कंप्लीट सी, बेटा कंप्लीट सी का मतलब होता है कंप्लीट चेंज, लिख लो बच्चे, इसका मतलब होता है अ कंप्लीट चेंज, इसका मतलब होता है complete change. I saw a complete sea on his face, ठीक है, इसका मतलब होता है कंप्लीट चेंज, बिल्कुल तरीके, बिल, बिल्कुल मतलब चेंज हो जाना, है ना। तो इसका भी आंसर तो कंफ्यूज होता है, सी का मतलब कंफ्यूज सबको पता भी है, सबको आता भी है, ये बहुत आसान मीडियम होता है, सबको याद भी रहता है। On the fly, on the fly बताओ, on the fly, on the fly जल्दी बता दो, ऑन द फ्लाई बताओ, ऑन द फ्लाई बी, इसका बी होगा बेटा। ऑन द फ्लाई का मतलब होता है बिना किसी गंभीरता के कोई भी चीज जल्दी से निर्णय लेना, मतलब उसकी गंभीरता को नहीं समझना और जल्दी से डिसीजन ले लेना, उसको बोलते हैं ऑन द फ्लाई। क्या बोलते हैं बच्चा? तो आप कहोगे ऑन द फ्लाई।
He decides quickly without any seriousness. हाँ जी, A will be the answer. बेटा ए इसका आंसर हो जाएगा, A will be the answer. एकदम आसान है। जहां भी कभी बात होती है ऐसी कोई सिचुएशन जहां पे हम बिना सोचे समझे कोई डिसीजन लेते हैं, उसे कहते हैं I made decisions on the fly. मैंने जल्दी में लिया डिसीजन। ये वही तो कह रहा है कि he makes decision on the fly, वो निर्णय जल्दी में लेता है। आसान है। चलो आ जाओ अब बेटा, आ जाओ कुछ फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चन। अब बेटा तो ये ना फिल इन द ब्लैंक्स भी है और ये स्पॉटिंग द एरर के भी कॉन्सेप्ट यहाँ पे हैं, ठीक है बेटा। ऐसा कुछ भी नहीं होता है, fill in the blanks spotting the error के जो क्वेश्चंस होते हैं वो ग्रामर बेस्ड ज्यादा होते हैं, तो उसका डिस्कस तो हम करेंगे ही करेंगे। एक बार सारे बच्चे बताएंगे कि इस ब्लैंक में क्या आने वाला है। एक बार सारे बच्चे बताएंगे कि इस ब्लैंक में क्या आने वाला है। बताओ बच्चे। The cricket team dash mainly of state players. ये जो क्रिकेट टीम है उसमें मेनली स्टेट के प्लेयर्स हैं, ठीक है। तो इस ब्लैंक में कंप्राइजेज ऑफ होना चाहिए कि कंसिस्ट ऑफ, की मेड विद, की कंप्राइजेज। जल्दी बताओ इस ब्लैंक में क्या आना चाहिए। बी डी। देखो बेटा समझ जाओ बेटा, ये जो कंप्राइज वर्ड है ना, कंप्राइज, पहली बात की है कि ट्रांजिटिव वर्ब बेटा होती है, ध्यान से मेरी बात सुनो, ये बेटा वर्ड ट्रांजिटिव होती है। तो कंप्राइज का वैसे भी कंप्राइज का मतलब होता है ना कंसिस्ट ऑफ। क्या होता है बच्चा, तो आप कहोगे कंसिस्ट ऑफ। अरे क्या होता है छोटू, तो आप कहोगे कंसिस्ट ऑफ, ठीक है। तो ये बेटा इसका मतलब ही होता है कंसिस्ट ऑफ, या तो ये यूज करना या तो ये यूज करना, तुम्हारी मर्जी। एक बात तो समझ जाओ बेटा कि कंप्राइज के लिए कभी भी ऑफ नहीं आता, कंप्राइजेस के लिए ऑफ नहीं आता तो हट जाएगा। ये तो हट गया ना, ये तो बेटा हट गया, ठीक है। चलो बहुत बच्चों का आंसर बी आ रहा है, एक बार चेक कर लेते हैं। अब बेटा जो क्रिकेट टीम है ना, ये एक टीम है, तो ये कलेक्टिव नाउन है बेटा। ये जो टीम है ये एक कलेक्टिव नाउन है, ये जो सब्जेक्ट है बेटा ये कलेक्टिव नाउन है। बेटा कलेक्टिव नाउन ना सिंगुलर होते हैं बेटा, कलेक्टिव नाउन जो होते हैं वो सिंगुलर होते हैं। कलेक्शन की बात हो तब, उस ग्रुप की बात हो तब, इकट्ठा बात हो तब, ठीक है, हमेशा नहीं। तो बेटा ये सिंगुलर है, यानी जो भी वर्ब आएगी यहाँ पे, जो भी वर्ब आएगी उसके बेटा अंत में एस दिखना चाहिए, ठीक है भाई। तो कंसिस्ट ऑफ, अब कंसिस्ट में एस ही नहीं आया इसलिए ये वाला इनकरेक्ट हो गया, कंसिस्ट में एस ही नहीं आया इसलिए ये इनकरेक्ट हो गया। तो जो बच्चे बी बता रहे हैं बेटा अपने आप को सही करो, कंसिस्ट में एस होना चाहिए, वो एस वहां पे है ही नहीं, तो कैसे हो जाएगा बच्चा, खुद सोच के देखो। ऐसे होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, हम ठीक कर देते कंसिस्ट ऑफ। टीम जो होता है ना क्रिकेट टीम, वो फिलहाल एक कलेक्शन है, वो कलेक्टिव नाउन है, उसको सिंगुलर मानोगे, है ना, तो फिलहाल बेटा वो हट जाएगा। मेड विद होगा ही नहीं, तो होगा आंसर इसका कंप्राइजेज। तो क्या होगा बेटा, तो आप कहोगे कि इसका आंसर कंप्राइजेज हो जाएगा। क्या होगा बेटा इसका आंसर, तो आप बताओगे कंप्राइजेज। कितने बच्चों को मेरी बात समझ में आई है?
एक बार सारे बच्चे लिखेंगे थम्स अप सेंचुरियन और बताएंगे yes sir we have got. एक बार सारे बच्चे बेटा बताएंगे कि हमको समझ में आ गया, ठीक है। कमेंट फास्ट बेटा, एक बार सारे बच्चे बताएंगे बेटा कि ये आपको समझ में आया कि नहीं आया। चलिए आते हैं अगले सवाल पे आते हैं। You have haven't had your lunch yet dash you. You haven't had your lunch yet dash you. अब बेटा इस ब्लैंक में आपको फिल करना है, इस ब्लैंक में आपको फिल करना है क्वेश्चन टैग। क्या फिल करना है? क्वेश्चन टैग। कि आर यू होगा कि अरंट यू होगा कि हैव यू होगा कि हैवंट यू होगा, ये सारे ऑप्शंस हैं। आज मेरे भाई आपको पता होगा कि जो क्वेश्चन टैग बेटा जब हम बनाते हैं तो फिलहाल में यदि स्टेटमेंट हमारा पॉजिटिव होता है तो क्वेश्चन टैग नेगेटिव बनता है, यस और नो। बेटा यदि स्टेटमेंट हमारा, ये कोई ये स्टेटमेंट है, ये बेटा ना ये स्टेटमेंट है, यहाँ से यहाँ तक ये स्टेटमेंट है, देखो ये स्टेटमेंट है बेटा, तो स्टेटमेंट कहते हैं। यहाँ से यहाँ तक पता है क्या है? क्वेश्चन टैग है, ये बेटा क्वेश्चन टैग है। तो सुनो बेटा ध्यान से, यदि मेरा जो हमारा स्टेटमेंट है यदि वो पॉजिटिव है तो क्वेश्चन टैग निगेटिव बनता है, यदि स्टेटमेंट हमारा निगेटिव है तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव बनता है। ये एक छोटी सी बात है, ठीक है। स्टेटमेंट हमारा यदि पॉजिटिव है तो क्वेश्चन टैग निगेटिव बनता है, यदि स्टेटमेंट हमारा निगेटिव है तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव बनता है, ठीक, सही है। अब बेटा ध्यान से मेरी बात सुनो। अब ये जो है ना, ये सेंटेंस देखो तो लिखा हुआ है कि you haven't had your lunch, ये वाक्य तो निगेटिव है तो यहाँ पॉजिटिव बनेगा, सही है, पॉजिटिव बनेगा। लेकिन एक बात देख पा रहे हो कि हमें हेल्पिंग वर्ब देखना होता है, जो हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे रहेगा, जो टेंस होगा, उसके अकॉर्डिंग वहां पे चेंजेस होते हैं। तो ये हैवंट हैड पता है प्रेजेंट परफेक्ट है बेटा, ये हैव के बाद हैड आया हुआ है जो प्रेजेंट परफेक्ट है, तो उसकी हेल्पिंग वर्ब हैव होती है। तो हमारा बेटा आंसर हो जाएगा हैव यू। क्या हो जाएगा? हैव यू। आंसर बेटा सी हो जाएगा। बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया, कई बच्चों ने इसका आंसर दिया है, C will be the answer. बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छी बात। You haven't had your lunch yet, have you? तुमने अपना अभी तक लंच नहीं किया है ना, ऐसी बात है। ये तुमने बेटा सारे बच्चों ने इसका आंसर दिया है। एक मैं और क्वेश्चन देता हूं, उसको जरा बताना भाई। बेटा एक क्वेश्चन और दे रहा हूं, उसको बताना, ठीक है। देखता हूं कौन बता रहा है।
I am teaching fast. बताओ बच्चा इस ब्लैंक में क्या आएगा, बताओ जल्दी से भाई, इस ब्लैंक में क्या आएगा? आई एम टीचिंग फास्ट, इस ब्लैंक में क्या आएगा बताओ? क्वेश्चन टैग, जिन बच्चों ने क्वेश्चन टैग पढ़ा है बताएँगे एक बार जल्दी से भाई। ये जो स्टेटमेंट है ये क्वेश्चन टैग है, ये क्वेश्चन टैग है। यदि मैं लिखा हूँ कि आई एम टीचिंग फास्ट तो इस ब्लैंक में क्या आना चाहिए, एक बार सारे बच्चे बताएँगे बेटा। यदि मैं यहाँ लिखा हूँ आई एम टीचिंग फास्ट तो इस ब्लैंक में क्या आना चाहिए, बता दो मेरे भाई। अब देखो ये जो स्टेटमेंट है बच्चे आप देख पा रहे हो, ये जो स्टेटमेंट है ये पॉजिटिव है, यस और नो? ये जो स्टेटमेंट है वो पॉजिटिव है, तो क्वेश्चन टैग क्या बनेगा, तो आप कहोगे निगेटिव बनेगा। एक तो बात रही, ठीक है। अब बात ये रही बेटा, बात ये रही कि एम का, एम का निगेटिव क्या होगा, तो एम नॉट आई होना चाहिए। ये सब्जेक्ट है और ये अपनी वर्ब है, इसके अकॉर्डिंग हमारा क्वेश्चन टैग बनेगा। तो क्या इसको लिखा जाए एम नॉट आई है बेटा, बी एम नॉट मी, अरे मी कैसे होगा बेटा, वो आई रहेगा, ठीक है ना, मी नहीं आता वहाँ पे, एम नॉट आई। चलो ऑफिशियल लिख रहे हैं कि एम नॉट आई होना चाहिए। हाँ अजीत कुमार सिंह ने बिल्कुल सही आंसर बताया है, बहुत बढ़िया बेटा अजीत। तो बेटा याद रखना एम नॉट का ना जो एम नॉट होता है ना बेटा, इसकी शॉर्ट फॉर्म नहीं होती है। देखो डू नॉट का शॉर्ट फॉर्म क्या होता है आपसे पूछूँ तो आप बता दोगे सर डोंट होता है, यस या नो? बताओ भाई। मैं डू नॉट का शॉर्ट फॉर्म पूछूँ तुम बता दोगे डोंट होता है। मैं पूछूँ डज नॉट का आप बोलोगे डजेंट होता है। मैं बोलूँगा विल नॉट का आप बोलोगे वोंट होता है। मैं बोलूँगा शुड नॉट का आप बोलोगे शुडंट होता है। तो सबका बता दोगे बेटा। लेकिन जब मैं पूछूँगा ना एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म बेटा मैं लिखूँ ना यहाँ पे आर नॉट का शॉर्ट फॉर्म, आर नॉट का शॉर्ट फॉर्म, तो यही बताओगे तुम, कहोगे सर अरंट होता है। क्या होता है? अरंट होता है, ठीक है बेटा। लेकिन मैं जैसे ही बोलूँगा ना कि एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म, बेटा मैं बोलूँगा ना कि एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म, तो आप बोलोगे सर एमंट होता है। नहीं बेटा बिल्कुल गलत है, एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म होता ही नहीं है, एमंट होता ही नहीं है बेटा। एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म भी अरंट ही होता है, एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म भी अरंट ही होता है बेटा, ठीक है ना, दोनों वही सेम होते हैं। बच्चा कोई नहीं बताएगा कि एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म एमंट होता है बेटा, अरंट होता है। अरे क्या होता है छोटू, तो आप कहोगे अरंट होता है। क्या होता है बेटा, तो आप कहोगे अरंट होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर बेटा फिलहाल में इसका तो हैव था, लेकिन इसका बेटा आंसर हो जाएगा अरंट, ठीक है। मेरी बात सबको समझ में आ गई होगी बेटा, कहीं पे लिख लो एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म, एम नॉट का शॉर्ट फॉर्म एमंट नहीं होता है ना। एम नॉट को जहाँ भी लिखोगे फुल फॉर्म में लिखोगे सही है, लेकिन इस क्वेश्चन टैग में बेटा हमेशा शॉर्ट फॉर्म्स आती हैं तो लिख भी नहीं पाओगे, इसलिए वहाँ पे अरंट ही आएगा, ठीक है ना भाई। चलो समझ में बात आ गई है, अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। चलो आंसर फास्ट बच्चा, आंसर फास्ट।
सारे बच्चे आंसर करेंगे भाई। आ जाओ बच्चे, देखते हैं इसको। ठीक, I want to study zoology now for I dash zoology for the last 3 years. हाँ, मैं पढ़ना चाहता हूँ बेटा, ये वांट है ना, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो क्या है बेटा, तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, देख पा रहे हो, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, मतलब प्रेजेंट की बात हो रही है। मैं जूलॉजी पढ़ना चाहता हूँ अभी फिलहाल। अभी कह रहा है कि क्यों भाई, क्यों? क्योंकि फॉरवर्ड है ना, ये दिखाता है रीजन, ये यहाँ पे कंजंक्शन है, रीजन दिखा रहा है। कह रहा है क्योंकि I dash zoology for last 3 years, क्योंकि हाँ, क्योंकि मैं पिछले 3 साल से जूलॉजी पढ़ रहा हूँ। पढ़ रहा है बेटा, पढ़ रहा है। जहां भी सिंस या फॉर आएगा ना, आपको पता होगा बच्चे, जहां भी फॉर या सिंस आता है, जहां भी फॉर या सिंस आता है, इसके साथ कोई टाइम आता है बच्चा, इसके साथ कोई टाइम आता है, फॉर 2 आवर्स, फॉर 3 डेज, या सिंस 2 पी एम, ऐसा। तो इसके पहले आपने पढ़ रखा है, इसके पहले हमेशा हमेशा परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस आते हैं बेटा, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस आते हैं, कभी कॉन्टिन्यूअस टेंस नहीं आता, कभी बेटा कॉन्टिन्यूअस टेंस नहीं आता है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस ये बिल्कुल भी नहीं आता है। बच्चा यदि लिखा है ना वो फॉर या सिंस, तो वहां पे ये एम स्टडिंग तो इनकरेक्ट है, ठीक है। हैड बीन स्टडिंग बात पास ही हो जाएगी, पास की बात नहीं करनी है, पास की बात नहीं करनी है, तो ये हो जाएगा बी। आंसर क्या होगा, बी बेटा, B will be the answer. बेटा डी कैसे हो जाएगा, डी क्यों बता रहे हो तुम लोग, तुम ऑफिशियल बेटा, तुम एक बार तो कमेंट करो, 1 2 3 बार यार, तुम कितनी बार कमेंट करते हो, 1 2 3 4 5 6 10 20 बार, हाँ तुमको बेटा कमेंट को 1 2 बार करना है, ठीक है ना। फिलहाल में आ जाओ तो हैव बीन स्टडिंग होगा इसका आंसर बेटा, ध्यान से मेरी बात सुनना, इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी विल बी द बेटा आंसर, इसका आंसर बेटा बी होगा। अब जो बच्चे ना, जो बच्चे बता रहे हैं, जो बच्चे बता रहे हैं कि सर डी होगा, वो ये सोच के बैठे हैं ना, उनका दिमाग फिलहाल में कहाँ चल रहा है, वो बस सोच रहे हैं कि बस बस यही तो होना चाहिए। अरे बेटा ये वांट देखो, वांट, वो पढ़ रहा है, वो पढ़ रहा है, पढ़, पढ़ रहा था नहीं, ठीक है, वो ये सब्जेक्ट पढ़ना चाहता है और जूलॉजी पढ़ रहा है, पिछले, पिछले 3 साल से पढ़ रहा है फिलहाल, ठीक है। आ जाओ बेटा, इसको बताएंगे भाई।
देखो बेटा समझो भाई, इस, इस बात को समझना, ये जो कॉवर्ड बेटा वर्ड है ना, कॉवर्ड, तो ये एक नाउन है ना, ये नाउन है, ये बेटा नाउन है, कॉवर्ड क्या है तो आप कहोगे नाउन है। वैसे होता ना फ्रेंड, तो फ्रेंड भी नाउन होता है, दोस्त, ठीक है। अब हमें पता है कि यदि ये नाउन है तो इसमें बेटा, यदि ये नाउन है तो इसमें एस लगा सकते हो, तो इसका बन जाएगा प्लूरल नाउन, तो ये हो जाएगा कॉवर्ड्स। कॉवर्ड्स क्या हो जाएगा बेटा, ये इसका हो जाएगा प्लूरल नाउन, ठीक है। इसमें होता है ना फ्रेंड का फ्रेंड्स, फ्रेंड का फ्रेंड्स, ये क्या है तो आप कहोगे ये है प्लूरल नाउन। जी हाँ ठीक तो है, बढ़िया तो है, लेकिन थोड़ा मेरी बात समझना, इस कॉवर्ड का ना एडजेक्टिव होता है कॉवर्डली, कॉवर्डली बेटा एडजेक्टिव होता है, एडवर्ब नहीं होता है। ये एडजेक्टिव होता है, एडवर्ब नहीं होता है। जैसे बेटा फ्रेंड का होता है ना फ्रेंडली, बेटा फ्रेंडली ना एडजेक्टिव होता है, कभी भी एडवर्ब मत कह देना, किसी नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करेगा, ठीक है ना। यहाँ पे बेटा एक वर्ब है, एक वर्ब है, हमने कहा एक वर्ब का अपना सब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्ट पे नाउन होता है। तो अ कवर्डली मैन, अ कवर्डली मैन यदि कर दोगे बेटा तो अ कवर्डली मैन में मैन हो जाएगा सिंगुलर, ये हो जाएगा एडजेक्टिव, अब मैन हो जाएगा नाउन सिंगुलर। तो हमें यहाँ पे डाइस करना पड़ेगा, डाइस करना पड़ेगा। तो डाइस तो है नहीं, क्योंकि बेटा सब्जेक्ट जब सिंगुलर है तो एस लगाना पड़ेगा, तो हट जाएगा ये। अच्छा, अब कॉवर्ड, अब कॉवर्ड भी करोगे, आर्टिकल अ कॉवर्ड नाउन होता है, देख लो कॉवर्ड नाउन होता है बेटा, तो कॉवर्ड करोगे तभी डाइस करना पड़ेगा, तभी ये भी फिर गलत हो जाएगा। अच्छा, कॉवर्ड जो है वो कभी आर्ट, बिना आर्टिकल के नहीं आता बच्चा, क्योंकि नाउन है, बिना आर्टिकल के नहीं आता, वो हट जाएगा, तो कॉवर्ड हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा, कॉवर्ड, ठीक है बेटा। आंसर हो जाएगा आपका B, A, A will be the answer बेटा। ए, ए नहीं सॉरी, कौन वाला था, सी, सी बेटा, सी। आंसर क्या होगा बच्चे, सी होगा, सी। एक बार सारे बच्चे बताओ, मेरी बात तुमको समझ में आई, मैंने क्या कहा बेटा? मैंने ये कहा कॉवर्ड और फ्रेंड जो है ये दोनों नाउन है, और नाउन में एस लगा सकते हो, तो कॉवर्ड का बनेगा कॉवर्ड्स या फ्रेंड का बनेगा फ्रेंड्स, ठीक है। अब यदि नाउन है तो इस नाउन के पहले आर्टिकल आता है बेटा, आर्टिकल नाउन के लिए आते हैं, तो यहाँ लिखा कॉवर्ड, यहाँ पे आर्टिकल है ही नहीं, तो होना चाहिए अ कॉवर्ड, तो है नहीं तो फिर गलत तो हो गया। अच्छा, हमने यहाँ लिखा अ कॉवर्ड, सही कर दिया उसको, अ कॉवर्ड लिख दिया। बेटा अ कॉवर्ड लिखोगे तो कॉवर्ड सिंगुलर है, उसमें एस होना चाहिए वर्ब में, और कॉवर्ड डाइज होना चाहिए, फिर वो भी गलत हो गया।
अच्छा अब कॉवर्डली मैन ये फ़िलहाल तो ठीक लिखा हुआ है, क्योंकि मैन नाउन है और कॉवर्ड का एडजेक्टिव कॉवर्डली बेटा एडजेक्टिव होता है एडजेक्टिव तो लिखा ना कॉवर्डली है मैन कॉवर्डली पर्सन एडजेक्टिव होता है, सही लिखा हुआ है। लेकिन अब कॉवर्डली मैन भी करोगे तो मैन सब्जेक्ट जो सिंगुलर है उसके लिए वहाँ पे डैश होना चाहिए। अगेन ये वाला ऑप्शन गलत होगा क्योंकि वर्ब में ऐसा है ही नहीं। आंसर वही होगा कॉवर्ड्स ठीक है ना? बेटा कॉवर्ड का मतलब होता है कायर, है ना? बेटा कॉवर्ड्स का मतलब हुआ कि जितने भी कायर लोग हैं, सबकी बात, बेटा वो वो इन जनरल सबकी बात कर रहा है। कह रहा है cowards die many times before their death जो कायर लोग होते हैं वो अपने मौत के पहले बहुत बार मरते हैं। तो सबकी बात कर रहा है। कॉवर्ड्स मतलब सभी सभी कायर लोगों की बात कर रहा है, वो इन जनरल सबकी बात कर रहा है। ठीक है बच्चा, इसको बेटा सी बताना। नेक्स्ट आंसर फर्स्ट।
हम्म बेटा कॉवर्ड्स का मतलब होता है सभी कायर लोग, इन जनरल सभी कायर, ठीक है, नॉट ब्रेव। आ जाओ, इसमें क्या आएगा बताओ भाई, आंसर ए आ रहा है क्या? ए। कंप्लाई विद का मतलब होता है ना नियम का पालन बेटा, वही to follow rules, to follow rules, to follow rules, सही है बेटा। कोप अप विद तो कोई वर्ड ही नहीं है बेटा, पहले मेरी बात सुनना बच्चा, cope up with, cope up with कोई वर्ड है ही नहीं बेटा, ध्यान से मेरी बात सुनना, ये कोई वर्ड है ही नहीं। सही वर्ड क्या है? कोप विद है बेटा, कोप विद है, ये सही वर्ड है। इसका मतलब होता है ना टू मैनेज, कोई चीज मैनेज करना, कोई चीज हैंडल करना। तो पहली बात तो ये जान जाओ, ये कोई वर्ड होता ही नहीं है। हाँ ये होता है, लेकिन इसका मतलब होता है मैनेज करना। फिलहाल यहाँ मैनेज की बात नहीं कर रहा है, वो रूल के, रूल को फॉलो करने की बात कर रहा है। ये भी गलत होगा, ये भी गलत होगा बेटा। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, तो आप कहोगे ए, सही है, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। Put you in my position and you will realize the problems faced in my profession. ठीक है बेटा, इसका मतलब होता है to manage a situation, to handle something, to manage something. लेकिन बच्चा कोप अप विद नहीं होता है, मैं बार बार कह रहा हूं, कोप विद होता है। I can cope with the situation, ठीक है। अप नहीं होता है बेटा, अप हटा दो, है ना, तुम्हारे पेपर में आ चुका है, लोग इस स्पोकन में बोल दिया करते हैं कोप अप विद, लेकिन नहीं होता है बेटा, ठीक है ना। आ जाओ भाई, कह रहा है कि देखो बेटा, मैंने कहा कि I, I hurt, I hurt him, लिखता हूं कि आई हर्ट मी, ठीक है। Now see I hurt him, तो बेटा ये सही है ना कि मैं उसको हर्ट किया, ये वर्ब है और ये सब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट है, मैंने उसको हर्ट किया, मतलब मैं अलग हूं, ये अलग है। ठीक है, यदि मैं बेटा कह रहा हूं ना कि आई हर्ट मी, मैंने हर्ट किया खुद को, तो इसका मतलब बेटा सब्जेक्ट भी मैं ही हूँ बेटा, इसमें पता है क्या हो रहा है, सब्जेक्ट भी मैं ही हूँ और ऑब्जेक्ट भी मैं ही हूँ। जहाँ सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों सेम हो बच्चे, वहां पे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज करते हैं। बेटा जहां भी सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों सेम होते हैं वहां रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आते हैं। तो आई हर्ट मी गलत होगा बेटा, I hurt myself, I hurt myself ये सही है बेटा, ठीक है। अब यहां पे वही वाली कहानी है, कह रहा कि पुट रखो, किसको, खुद को रखो। मतलब किसी से कह रहा है बेटा, मान लो ये कोई है सोनू और ये है मोनू, है ना। इन्होंने क्या कहा सोनू से कि भाई मेरे प्लेस पे खुद को रखो, मतलब तुम ही पुट करो और खुद को पुट करो मेरे प्लेस पे, तब तुमको महसूस होगा कि मेरे प्रोफेशन में कितनी सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, तब तुमको महसूस होगा। लेकिन तुम ही पुट करो और खुद को ही पुट करो, ठीक है। तो बेटा पुट यू गलत है, पुट योरसेल्फ, पुट योरसेल्फ, ठीक है। बेटा मैं करवाऊंगा बेटा, मैं होमोफोन्स को कंफ्यूजिंग वर्ड में अभी मैंने करवाया है बेटा। देखो होमोफोन्स, पैरोनिम्स, होमोनिम्स ऐसे मत पढ़ा करो बेटा, ऐसे बहुत कंफ्यूज रहोगे तुम। उनको एक में पढ़ो जिनका नाम दो कंफ्यूजिंग वर्ड्स, उसमें होमोनिम्स भी आएगा, उसमें होमोफोन्स भी आएंगे और भी आ जाएंगे, बहुत सारे वर्ड्स आ जाते हैं, ठीक है। फिलहाल मैं कंफ्यूजिंग वर्ड्स की क्लास एक अलग से रख दूंगा। आ जाओ बच्चे, आ जाते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। बताओ इसका आंसर बताओ। Here is the man whom I think committed the crime. बताओ बेटा इसका आंसर।
ठीक है भाई, अगले हो तुम ऐसे बोलते हो, हाँ अब मैन आना चाहिए बेटा, वो सही है, ही इज द मैन, बेटा वो डेफिनेट मैन है वो मैन, ठीक है ना बच्चे, वो जो मैन है वो ठीक है, वो द आएगा वहां पे, क्योंकि वे वही आदमी है, ये वही आदमी है जिसको मैंने सोच, मैं सोचता हूँ इसने ही क्राइम को कमिट किया, तो उसको मैं जानता हूँ पहले से ही, तभी तो कह रहा हूँ बेटा वो जो मैन है वो डेफिनेट है बेटा। क्या है बच्चा, डेफिनेट है, द आएगा, वो सही है, वहां पे दिमाग ना चलाओ बच्चे, गलत क्या है उस पर आ देखो बच्चा, आपको पता है ना कि हु जो होता है ना ये सब्जेक्ट होता है बेटा, हु जो होता है ना ये सब्जेक्ट होता है, और जो हुम है बच्चे ना, हुम ये ऑब्जेक्ट होता है। हुम क्या होता है बेटा, तो आप कहोगे ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है भाई, ये सब्जेक्ट होता है मेरे बच्चे, सब्जेक्ट होता है, और ये ऑब्जेक्ट होता है। एक बात ध्यान देना बेटा, दुनिया का कोई सेंटेंस नहीं है जिसमें कोई सब्जेक्ट हो और उसकी कोई वर्ब ना हो बेटा। सब्जेक्ट है तो इसकी वर्ब आती ही आती है, हमेशा आती है। कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं बेटा जिसकी वर्ब ना हो बेटा, और कोई वर्ब नहीं जिसका सब्जेक्ट ना हो। ऐसे समझो, सब्जेक्ट है तो वर्ब हंड्रेड परसेंट आएगी, और यदि वर्ब है तो उसका सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। सब्जेक्ट है तो वर्ब चाहिए, वर्ब है तो सब्जेक्ट चाहिए। ध्यान रखना बच्चे, एकदम ध्यान रखना, ठीक है, भूलना होना नहीं। अब ये पता है क्या है, कह रहा है ना कि ही इज द मैन, तो बेटा ये जो लिखा ना he is the man whom I think, तो देखो ये जो वर्ब है ना थिंक वाली, इसका तो सब्जेक्ट आई हो चुका है, आई थिंक ये वर्ब ये सब्जेक्ट, ये सब वर्ब ये सब्जेक्ट। लेकिन बेटा ये जो वर्ब है ना कमिटेड, ये इस वर्ब का हमारे पास सब्जेक्ट नहीं है, और इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट चाहिए। इसका नाम बेटा रिलेटिव प्रोनाउन, इसका नाम बेटा होता है प्रोकंज। ये प्रोनाउन भी होते हैं, कंजंक्शन भी होते हैं। तो बेटा ये हंड्रेड परसेंट किसी वर्ब का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होते हैं। बेटा रिलेटिव प्रोनाउन किसी भी वर्ब का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट होते हैं, वो होते ही होते हैं, इसलिए उनका नाम पड़ा है प्रोकंज। प्रोनाउन भी है प्लस कंजंक्शन भी है, गॉट इट। तो बेटा इस वाली वर्ब का ना सब्जेक्ट चाहिए, तो इसका जब सब्जेक्ट चाहिए होगा तो ये हुम नहीं आ पाएगा बेटा, ये हमको हु करना पड़ेगा। ये लिखोगे who, he the man who I think committed the crime. इस वाली बेटा जो वर्ब है ना, मानो इसको आप फर्स्ट मान लो, इसको सब्जेक्ट फर्स्ट मान लो, ये वर्ब सेकंड हो जाएगी, और इसके लिए ये जो हु है ये क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट नंबर सेकंड हो जाएगा, है ना। हाँ तो बेटा, बेटा इस पे बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, इसमें तीन वर्ब आएंगी तो आपको काउंट करना पड़ता है कि थ्री वर्ब्स हैं तो उसमें से कौन सी वर्ब खाली जा रही है। यदि खाली जा रही है तो उसको सब्जेक्ट हमें हु के रूप में देना पड़ता है। तो एग्जाम्पल एक और लिखता हूँ, जरा बताना तुम लोग तो। I know the man dash you helped. तो इसे बताओ, इसे बताओ, इस बेटा ब्लैंक में क्या आएगा?
इस ब्लैंक में हु आएगा या हुम आएगा बताओ। इस ब्लैंक में क्या आएगा, हु या हुम? इस ब्लैंक में क्या आएगा बेटा, इसमें हु आएगा या हुम आएगा? इस ब्लैंक में बताएंगे सर, ब्लैंक में क्या आना चाहिए, हु आएगा या हुम आएगा? एक बार सारे बच्चे बताएंगे। I know the man dash you helped, मैं उस आदमी को जानता हूं जिसको तुमने हेल्प किया। बच्चा यहाँ द सही है, क्योंकि ये जो मैन है ना, ये जो मैन है ना बेटा, ये डेफिनेट है, डेफिनेट है बेटा, कोई दिक्कत नहीं होता तो आएगा। अब ध्यान से देखो बेटा, पता है क्या है, ये जो यू हेल्प्ड है ना, इस वाली वर्ब का सब्जेक्ट तो हो चुका है ये। अब कोई बच्चे यहाँ पे हु लिख देगा ना, हु लिख दोगे ना बच्चा, तो आगे वर्ब ही नहीं है। कि जब भी हु आएगा तो उसके लिए वर्ब हंड्रेड परसेंट आनी चाहिए। अगेन सुनो बच्चे, जब ये हु आएगा तो उसके लिए वर्ब आगे आनी चाहिए, वो तो है ही नहीं, इसलिए बेटा हम यहाँ पे हुम लिखेंगे, हुम लिखेंगे बेटा। हुम क्या है, सब्जेक्ट तो है ही नहीं, ऑब्जेक्ट है, और ये जो बेटा ऑब्जेक्ट है ना, इसी का ऑब्जेक्ट हो जाएगा। इसका भी नाम है रिलेटिव प्रोनाउन। बेटा रिलेटिव प्रोनाउन जो होते हैं या तो सब्जेक्ट होते हैं या तो वो ऑब्जेक्ट होते हैं, डिपेंड करता है। यदि आगे कोई वर्ब, कोई वर्ब है जिसका कोई सब्जेक्ट नहीं है तो हुम का हु करना पड़ता है, और आगे कोई वर्ब नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो हुम लिख दो, तो हुम खुद ही इसी वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, अपने आप बन जाएगा, है ना, ठीक है। तो बच्चे फिलहाल आज के लिए इतना ही। I think you all might have understood everything today. Again बेटा मिलते हैं किसी और क्लास में कुछ और शानदार कॉन्सेप्ट्स के साथ, लॉजिक के साथ, सम वोकैब्स के साथ। फिलहाल बेटा आज के लिए इतना ही। तो सारे बच्चे बोलेंगे एक बार बेटा मेरे साथ बोलेंगे जय हिंद।
वन डेज हर सोमवार को शुरू होता है Centurion Defence Academy में। क्या आप भी लेना चाहते हैं इंडिविजुअल और पर्सनलाइज्ड गाइडेंस, जहां आपको OIR, PPNDT, psychology test, GTO, personal interview, conference एवं सीपीएसएस का फुल फ्लैश गाइडेंस चाहिए? आज ही संपर्क करें हमारी टीम से ऑफिशियल नंबर्स पर और ले अपना एडमिशन। थैंक यू, जय हिंद।